hello dosto, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल EXAM91 पे। देखिए, हम लोग अभी तक इसके तीन पार्ट कर चुके हैं। ये हम लोगों की सीरीज चल रही है वन थाउजेंड क्वेश्चंस की, जिसके हम लोग अभी तक तीन पार्ट कर चुके हैं और यह चौथा पार्ट है। अभी तक हम लोग तीन सौ क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम लोगों का तीन सौ एक से लेकर चार सौ तक चलेंगे और ये सीरीज ख़त्म होने के तुरंत बाद ही हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की एक श्रृंखला चालू करेंगे, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का जो है एक सीरीज चालू करेंगे, जिसमें हम लोग हंड्रेड क्वेश्चन लेके आएंगे और उन हंड्रेड क्वेश्चंस में आप लोग खुद करके बताइएगा कितने अटेम्प्ट किए हैं, कितने सही हुए, कितने नहीं हुए। और कोशिश यही रहेगी कि उसके लिए हम लोग एक ऑनलाइन टाइम निर्धारित कर लेंगे, हम लोग इतने बजे ऑनलाइन आएंगे और अगर उतने बजे सारे लोग तैयार हो जाते हैं। देखिए, मुझे बहुत ज़्यादा ये नहीं है कि देखिए मेरे पास पब्लिक नहीं है कि जो जिसमें मुझे बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होगा, तो मुझे बीस से पच्चीस लोग आप लोग बता दीजिएगा कि सर हम लोग इतने बजे तैयार हैं ऑनलाइन क्लास के लिए। अगर आप लोग उस टाइम तैयार हैं और आप लोगों को फिर ऑनलाइन आना भी पड़ेगा और देखना भी पड़ेगा, तो उससे क्या होगा कि अगर बीस से पच्चीस लोग होंगे तो वहाँ पे एक कंपटीशन रहेगा बीस से पच्चीस लोगों में। तो उसमें ये होगा कि हाँ अच्छा आज हमसे आगे चार लोग थे तो एग्ज़ाम में हमसे हो सकता है चार सौ लोग आगे हो सकते हैं, तो अभी हमको थोड़ी सी मेहनत चाहिए। तो ऐसे कर करके हम लोग थोड़ा सा कंपटीशन पैदा करेंगे और वहाँ पे हम लोग अपने एक सीरीज चालू करेंगे जिसमें आठ सौ से हज़ार क्वेश्चन होंगे, सात आठ वीडियो उसके भी आएंगे और हम लोग उसको ऑनलाइन करेंगे। ठीक है, तो उसके लिए जब ऑनलाइन करेंगे तो वहाँ से हम लोगों को एक थोड़ा सा कंपटीशन की वजह से थोड़ा सा होड़ रहेगी, तो आगे निकलना होगा, तो वो चीज़ ज़्यादा ज़रूरी है। और पेपर आपको पता ही है कि मैंने बताया था कि ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर से आपको थर्टी नवंबर के बीच में आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। आपका एडमिट कार्ड नेक्स्ट वीक आने के पूरे चांसेज हैं। ठीक है, हंड्रेड परसेंट चांसेज हैं कि नेक्स्ट वीक आपका एग्ज़ाम का जो एडमिट कार्ड है वो आ जाएगा। इसमें दो शिफ्ट में पेपर होगा, एक नौ से बारह होगा, ठीक, दूसरा दो तीस से पाँच तीस होगा। ठीक है, ये एग्ज़ाम की टाइमिंग होगी। तो आप लोग अपने आप को अब तैयार कर लीजिए। अब आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है, ये सिर्फ दस से पंद्रह दिन का टाइम है। तो अभी आपके पास जो भी ये दस से पंद्रह दिन बचे हैं, इसी में आप बिल्कुल अपने आप को झोंक दीजिए। कहीं पे भी हम लोगों को किसी भी हालत में कुछ भी छोड़ना नहीं है। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसमें मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में अधिक डेटा एक्सेस करने की गति होती है। देखिए यहाँ पे मैग्नेटिक और डिस्क है, तो याद रखिएगा जो मैग्नेटिक डिस्क होती है, जो डिस्क होती है वो इस तरीके की अपनी होती है, और डिस्क के कई तरीके पैटर्न होते हैं, सिर्फ एक यही पैटर्न नहीं होता, कई पैटर्न होते हैं। तो मैग्नेटिक डिस्क है, तो उसने कहा अधिक डेटा एक्सेस करने की गति है। तो देखो ना तो सी डी रोम में होती है और ना ही डी सी डी रोम में होती है और ना ही डी वी डी में होती है। अगर गति की बात करेंगे तो मैग्नेटिक टेप वगैरह वाले जो भी चीज़ें मैग्नेटिक वाली होंगी उनमें सबसे ज़्यादा गति होती है। तो इन तीनों में इस मैग्नेटिक डिस्क की तुलना में किसी में भी इतनी गति नहीं है जितनी मैग्नेटिक डिस्क में होगी। तो इसके लिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं।
फिर लिखा है निम्नलिखित में कौन नॉन वोलेटाइल मेमोरी, तो देखिए नॉन वोलेटाइल मेमोरी आपको भी पता है कि नॉन वोलेटाइल कौन सी होती है, ठीक है। देखो के नाम से जाना जाता है, देखो सी डी रोम दे रखा है, ये भी हमारी नॉन वोलेटाइल है, ठीक। सी डी रॉ ये भी यानी कि आर डब्ल्यू ये भी हमारी हार्ड डिस्क, ये भी हमारी। देखो नॉन वोलेटाइल मेमोरी वो होती है जब हमारी अगर लाइट चली जाए या हम नेट अपने कंप्यूटर को बंद कर दें तो इसका जो डेटा होगा, ये इसका ये जो डेटा होगा ये ऐसे कैसे बना रहेगा, ये ख़त्म नहीं होता है, तो उसको कहते हैं नॉन वोलेटाइल, नहीं बिगड़ने वाला डेटा। क्वेश्चन नंबर तीन, क्वेश्चन नंबर तीन है एक स्टोरेज लोकेशन में डेटा डालने की प्रक्रिया को का, क्या कहा जाता है। देखो जब हम लोग किसी स्टोरेज में जो लोकेशन होती है उसमें जो डेटा डालते हैं उसको राइटिंग कहते हैं। जैसे आप ले लीजिए, जैसे ये हमारी सीडी है, अब इसके ऊपर हमको विंडो डालनी है, अपनी विंडो को सीडी में डालना है, तो कैसे करेंगे? तो देखो जब इसको करते हैं तो राइट करते हैं, क्या करते हैं, इसके ऊपर हम लोग विंडो को राइट करते हैं और ये परमानेंट इसमें पड़ जाती है, ठीक। तो इसमें क्या हो जाएगा, राइटिंग होता है। जैसे हम लोग कॉपी पर राइटिंग करते हैं ऐसे ही हमारा किसी भी चीज़ को करना ये भी हमारा राइटिंग ही कहलाता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर तीन सौ चार, एम पी जी किस तरह की फाइलों का एक स्टेशन है। देखो जो एम पी जी होता है ये हमारा, जैसे आपने देखा होगा कि एम पी फोर, ठीक है, M P three, M P three तो हमारा ऑडियो फाइल होता है, ठीक है, एम पी थ्री ये ऑडियो फाइल और एम पी फोर ये हमारा वीडियो फाइल। जैसे ये M P four video file होता है ऐसे ही एम पी जी जो होता है ये हमारे वीडियो फाइल होती हैं। कैसी फाइल होती हैं? ये वीडियो फाइल होती हैं, ठीक है। चलिए इसका आंसर ऊपर दिया है, देखते हैं। ये देखिए इसका भी आंसर सी दे रखा है, ठीक है। और हाँ, आपसे एक इंपॉर्टेंट बात, आप लोग जो कह रहे थे ना कि सर जी इसमें जो क्वेश्चंस हैं एक बार में कई क्वेश्चंस आ जाते हैं तो थोड़ा कन्फ्यूजन है। देखिए क्या है ना कि जब ये पीडीएफ तैयार किया गया था तब इतना ये नहीं सोचा गया था कि इस तरीके की प्रॉब्लम्स आप लोगों को फेस करनी पड़ सकती हैं। अगर ये चीज़ पहले से होती तो आपको सिर्फ एक लाइन में एक ही क्वेश्चन देखने को मिलता, दूसरा कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलता। बट अब ये पीडीएफ तैयार हो चुकी है तो अब इसमें मॉडिफाई मॉडिफिकेशन थोड़ा सा मुश्किल है, क्योंकि अगर मॉडिफिकेशन करेंगे तो फिर आपका ये वन थाउजेंड क्वेश्चंस की जो सीरीज है ये थोड़ा सा डिले हो जाएगी। तो इसलिए अब इसको मॉडिफाई करने को रहने देते हैं। और जो नेक्स्ट हम लोगों की जो मैंने बताया है कि जो सीरीज चलाएंगे, जो ऑब्जेक्टिव का टेस्ट पेपर चलाएंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस की एक बार में चलेगी और वो ऑनलाइन चलेगी। तो उसमें क्या होगा, जब अगर आप लोग देखते हैं, ठीक है, तो उसमें आपको ऑब्जेक्टिव ऐसे ऐसे करके सिर्फ एक लाइन में एक ही क्वेश्चन मिलेगा और ऐसे करके पूरी स्लाइड चलेगी। तो उससे क्या होगा कि आप लोगों को कोई भी इधर से उधर दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा। और इसमें भी इतना ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, ज़्यादातर तो पोर्शन आपका इधर से उधर हाइड ही हो जाता है, आपको एक ही पोर्शन ये दिख रहा होता है। तो जब आपको एक ही ये दिख रहा है तो बाकी चीज़ों को फिर आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या होता है? देखो ऑपरेटिंग सिस्टम जो होते हैं ये हमारे सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। क्या होते हैं? इन्हीं से सिस्टम चलता है। अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है तो वो आपका लैपटॉप, कंप्यूटर या जो भी है पीसी वगैरह वो नहीं चल सकता, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर क्या होता है? ये हमारे एप्लीकेशन के अलग अलग वर्क के लिए अलग अलग एप्लीकेशंस होती हैं, ठीक। जैसे हमारा ब्राउज़र हो गया, ठीक है। अब वीडियो प्लेयर्स हो गए, ऑडियो प्लेयर्स हो गए, ये हमारे क्या हैं, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स हैं। कंपाइलर क्या होता है, कंपाइलर एक तरीके का कन्वर्टर होता है जो कि हमारी लैंग्वेजेस को चेंज करता है किसमें, मशीनी लैंग्वेज में, ठीक है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर छः, देखो कंपाइलर किसी कंप्यूटर के का भाग होता है। कम इस, इनका कहने का मतलब है जो कंपाइलर है वो कंप्यूटर किसका भाग होता है, तो कम जो कंपाइलर होता है वो किसका भाग होता है, कंपाइलर हमारा क्या करता है, किसी दूसरी लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है मशीनी लैंग्वेज में, किसको, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है, तो कंपाइलर भाषा का भाग हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन सौ सात, हार्ड कॉपी निम्नलिखित में से प्राप्त होती है। हार्ड कॉपी हमको कहाँ से प्राप्त होती है, मैंने आपको बताया था जब भी कभी हार्ड कॉपी की बात आई तो प्रिंटर याद रखिएगा, ठीक है। स्क्रीन पे जो स्क्रीन होती है, स्क्रीन पे हमें ये दिख रहा है, ये आउटपुट तो होता है लेकिन ये सॉफ्ट कॉपी में आउटपुट होता है, लेकिन यही अगर हम प्रिंट करके आपको कॉपी कागज़ पे दे दें तो ये हार्ड कॉपी हो जाएगा। तो प्रिंटर हमको क्या करता है, वो हार्ड कॉपी उपलब्ध कराता है। हार्ड कॉपी वो कॉपी होती है जिसको हम लोग हाथ में पकड़ के उसको कुछ उस पर लिखने का या उसको एडिट करने का, ये कह सकते हैं कि अपने हाथ से पेन से एडिट कर सकते हैं, उसमें कुछ एक्स्ट्रा जोड़ सकते हैं, तो वो हार्ड कॉपी होती है। यह एक कैरेक्टर प्रिंटर नहीं है। अब देखो कैरेक्टर प्रिंटर की बात आएगी तो देखो जब कैरेक्टर प्रिंटर यानी कि जो कैरेक्टर ही प्रिंट ना करे, लाइन प्रिंट कर दे या एक बार में पूरा पेज प्रिंट कर दे। देखो बैंड प्रिंटर, ये हमारा कैरेक्टर प्रिंटर होता है, ये एक बार में एक बैंड को करता है। जैसे अगर मान लिया इसका बैंड पूरा बी है तो ये पूरे एक बार में बी को ही प्रिंट करेगा। Golf ball printer, golf ball printer आज जो मैंने डेली डेजी व्हील वाला जो मैंने क्वेश्चन पूछा था कि ये कौन सा होता है, उसी को ये कहते हैं गोल्फ बॉल प्रिंटर भी कहते हैं, याद रखिएगा। जो गोल्फ की बॉल होती है आपने देखा होगा बहुत छोटी सी होती है, उसके ऊपर भी बिल्कुल ये टॉप पे कुछ लिखने के लिए जिस प्रिंटर का इस्तेमाल किया जाता है वो यही होता है गोल्फ बॉल प्रिंटर। और जो दिव्या जी ने जो क्वेश्चन मुझसे कमेंट में पूछा था कि उसका दूसरा नाम क्या होता है, उसका दूसरा नाम ये गोल्फ बॉल प्रिंटर ही होता है, ठीक है। दिव्या जी आप लोग आप इसको देख लीजिएगा तो आपको अब क्वेश्चन ये दोबारा में पूछना नहीं पड़ेगा। और इस तरीके के क्वेश्चन हम लोग पहले भी कई अपने प्रैक्टिस सेट में कर चुके हैं, तो जो लोग अभी नए जुड़े हुए हैं हमसे वो लोग प्रैक्टिस सेट जाके आप लोग देखिए और ऐसे ही क्वेश्चंस को आप लोग तैयार कीजिए, क्योंकि पेपर में देखिए इसी तरीके से तरीके से क्वेश्चंस आएंगे। क्या होता है लैंग्वेज बदल देते हैं, क्वेश्चंस के आंसर कुछ नहीं फर्क पड़ता है, तो इसलिए आप लोग क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा देखिए जिससे आपके दिमाग में ज़्यादा रहे, ठीक। फिर आता है इंक जेट प्रिंटर। अब इंक जेट का मतलब होता है पूरी इंक को एक बार में ऐसे छिड़क के पूरी लाइन बना देना या पूरे पेज पे एक बार में प्रिंट करना। तो ये जो होता है ये एक कैरेक्टर प्रिंटर नहीं है, ये कैरेक्टर प्रिंटर का उदाहरण नहीं है। फिर दिया है तीन सौ नौ में, यह एक प्रोप्राइटरी ऑपरेटिंग यानी कि मालिकाना सिस्टम सॉफ्टवेयर है। मालिकाना का मतलब होता है जिसका कॉपीराइट हो जिसके ऊपर, और उसके अलावा उसको कोई नहीं यूज कर सकता। कॉपीराइट का यही साइन होता है ना। तो जब भी कभी कॉपीराइट की बात आती है तो देखो उसमें जब सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात आएगी, सिस्टम सॉफ्टवेयर आपको पता ही है, ऑपरेटिंग सिस्टम जो इस तरीके से होते हैं यही। चलिए एक तो उबंटू हो गया, दूसरा ओपन सोलारिस हो गया। अब इसके बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं।
सोलायरी एक्सप्रेस और फ्री बी एस डी। अब देखिए ये free B S D, free लिखा है तो फ्री तो आपको जो कॉपीराइट वाला हो नहीं सकता। अब इसका जो कॉपीराइट आता है वो सोलायरी एक्सप्रेस होता है। देखिए ऐसा क्या होता है कि जो हमारे जो कॉपीराइट वाले यानी कि जिनका मालिकाना सॉफ्टवेयर हक होता है जिनके ऊपर, वो सॉफ्टवेयर जैसे कोई बेसिक कंपनी है, कोई बड़ी सी कंपनी है, उसने अपने लिए एक पर्टिकुलर अपने लिए सॉफ्टवेयर बनवाया। अब उसका वो क्या करेगी, कॉपीराइट खरीद लेगी। अब कोई उस सॉफ्टवेयर को दूसरा नहीं खरीद सकता। अगर आप खरीदोगे तो उसके लिए उस कंपनी को पे करना पड़ेगा। वो होते हैं मालिकाना वाले सॉफ्टवेयर, ठीक है। ये सोलारी से जो सोलारी, सोलारी एक्सप्रेस जो है ये उसी का उदाहरण होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 10, एक मल्टी फंक्शन डिवाइस में शामिल होता है। एक मल्टी फंक्शन जो डिवाइस होती है उसमें क्या-क्या शामिल होता है? देखो स्कैनर, स्कैनर क्या होता है, स्कैनर स्कैन भी कर सकता है, प्रिंट भी कर सकता है, ठीक है, ये मल्टी फंक्शन हो गया। प्रिंटर, जब प्रिंटर खरीदते हैं तो आज के प्रिंटर, आजकल के जो प्रिंटर आ रहे हैं वो स्कैनर प्लस प्रिंटर और जो इस तरीके के आ रहे हैं कलर प्रिंटर फलाना ढिमाका, वो उसमें सब आ जाता है। फिर फोटो कॉपियर, फोटो कॉपियर वाला भी जो आज के टाइम में आ रहा है ये भी मल्टी फंक्शंस होते हैं। इसमें आप कलर प्रिंट भी निकाल सकते हैं, ब्लैक एंड वाइट भी निकाल सकते हैं, ठीक है। जो आजकल के प्रिंटर हैं वो उनमें फोटो कॉपियर ये काफ़ी आपको बड़े बड़े और काफ़ी कुछ फंक्शनल वाले आ रहे हैं। ऑल ऑफ this, तो तीनों स्कैनर, प्रिंटर और फोटो कॉपियर, ये तीनों आपको आज के टाइम में बहुत इसमें फंक्शंस के साथ में आपको मिल जाता है। क्वेश्चन नंबर 311, प्रिंटर जिसमें प्रिंट हेड के कागज़ पर प्रभाव के दबाव से कैरेक्टर प्रिंट होता है उसको क्या कहते हैं? प्रिंटर जिसमें प्रिंटर हेड के कागज़ पर प्रभाव के दबाव से कैरेक्टर प्रिंट होता है। अच्छा, यहाँ पे ये कह रहे हैं कि जब हम लोगों के जो कागज़ लगता है उसके ऊपर जैसे ही प्रेशर पड़ता है तो वो अक्षर छप जाता है। जैसे ये प्रेशर पड़ा तो एक ये छप गया। देखो जब भी कभी जब इसके ऊपर प्रभाव दबाव की बात आएगी, जब प्रेशर की बात आएगी तो इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। वो क्या होता है? Impact printer. देखिए इसमें किसमें ऑप्शन दे रखा है, ये देखिए चौथे ऑप्शन में दे रखा है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चौथा। क्वेश्चन नंबर 312, माइक्रो प्रोसेसर की गति को मापा जाता है। तो देखिए जब माइक्रो प्रोसेसर की गति, गति है जो अब आज के टाइम में जो इस टाइम पे जो माइक्रो प्रोसेसर चल रहे हैं वो सब जीबी में नापे, गीगा हर्टेज में नापे जाते हैं, ठीक है। किसमें? गीगा हर्टेज में। और अभी ये जो पुराने हमारे थर्ड जनरेशन या उसके जनरेशन के थे तो इनके माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर की गति जो है मेगा हर्टेज में भी नापी जाती थी, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Giga hertz. Super computer की गति आपको हमेशा गीगा हर्टेज में ही मिलेगी। क्वेश्चन एक सौ तेरह, तीन सौ तेरह, एक्सेल का यह फंक्शन पंक्ति डेटा को स्तंभ डेटा और स्तंभ डेटा को पंक्ति डाटा में प्रदर्शित करता है। तो देखो ये किस में करेगा, जब आपको स्तंभ, स्तंभ क्या होते हैं, ये, ये हमारे एक्सेल में सारे स्तंभ होते हैं और ये हमारी क्या होती हैं, ये हमारी पंक्तियाँ होती हैं, ठीक है। तो उसने क्या कहा है कि एक्सेल का यह फंक्शन पंक्ति डेटा को स्तंभ डेटा में, यानी कि इस वाले डेटा को इस वाले डेटा में तथा स्तंभ डेटा को पंक्ति डेटा में प्रदर्शित करता है, वो तो ट्रांसपोज होता है। क्या होता है? ट्रांसपोज। ये हमारा क्या करता है, ये एक दूसरे में कन्वर्ट करके काम चलाता है, तो ये हो जाता है इसका ट्रांसपोज। चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा।
फिर क्वेश्चन दिया है कि एफ एट बटन तीन बार दबाने पर वर्ड चयनित होता है डॉक्यूमेंट में। एफ एट की बात कर रहा है। चलिए, तो कैसा वर्ड डॉक्यूमेंट होता है, जो हमारा जो सेलेक्ट होता है वर्ड, वो क्या करता है, पूरा एक पैराग्राफ, पैराग्राफ जानते होंगे कि जैसे ऐसे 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 करके लिखा है यहाँ तक, फिर उसके बाद नया पैराग्राफ यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। तो ये जो हिस्सा होगा ये वाला, ये एफ एट को तीन बार प्रेस करने में पूरा एक बार में सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। तीन सौ पंद्रह, यह एक मोबाइल ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर नहीं है। देखो मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहा है, यानी कि मोबाइल ओएस की बात कर रहा है कि इनमें से कौन सा नहीं है। देखो एंड्रॉयड आपको पता है, ओपन वेब यानी कि जो हमारे मोबाइल जो आए थे जैसे नोकिया का आया था, फिर विंडोज़ ओएस, विंडोज़ ओएस जैसे मोबाइल नोकिया का एक आपने देखा होगा आया था कि विंडोज़ वाला फ़ोन आया था, तो वो नोकिया ने लॉन्च किया था। तो ये अब ये बी ओ डी ए, ये इस तरीके का आपने कुछ भी नहीं सुना होगा इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके का कोई भी सॉफ्टवेयर या सिस्टम सॉफ्टवेयर यानी कि ओएस मोबाइल से रिलेटेड नहीं होता है। तीन सौ सोलह, इनमें से किस वर्ष गूगल स्थापित था? अब देखो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है और बढ़िया क्वेश्चन है कि गूगल कब हुआ था, 1998 में हुआ था, जैसे मुझे याद है, बाकी ये याद रखिएगा। देखिए भारत में कंप्यूटर की शुरुआत 1995 में हुई थी, ठीक। उसके बाद में ये 1998 में गूगल आया था। गूगल के आने के बाद से इंटरनेट के जो पद्धति थी उसमें जो सुधार हुआ है और जो कह सकते हैं कि क्रांति आई है, वो इसके गूगल के आने के बाद से बहुत तेज़ी से आई है। गूगल से पहले आपको याहू था और ये बिंग था, इस तरीके के आपको बहुत मिल जाएंगे। तो 1998 इसका सही हो जाएगा। इनमें कौन सा चीज़, इनमें कौन सी चीज़ उपयोग करके एक वेब पेज लोकेट किया जाता है? देखो वेब पेज लोकेट करने की बात जब आती है तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर हो, होता है इसका यू आर एल, जिसको हम लोग यू आर एल कहते हैं। यू आर एल तो आपको जल्दी याद रहता है, लेकिन इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होती है, जो हमारी किसी भी जो वेबसाइट होती है वेब पेज उसको लोकेट कर सकते हैं किसके माध्यम से। जैसे यू आर एल क्या होता है, होता है W W W dot Google dot com, ठीक। ये क्या होता है, ये एक तरीके का यू आर एल होता है, तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है उसकी फुल फॉर्म। फिर क्वेश्चन नंबर तीन सौ अठारह, एक छोटा ऑप्टिकल स्टोरेज डिवाइस जिस पर डेटा जैसे गाना, टेक्स्ट या ग्राफिक इमेज डिजिटली इनकोड किया जा सकता है, किस पे किया जा सकता है? कॉम्पैक्ट डिस्क पे, फ्लॉपी डिस्क पे, फाइल सर्वर पे, नन ऑफ these पे। तो आपको भी पता होगा कि एक छोटा सा ऑप्टिकल स्टोरेज है, अगर ऑप्टिकल स्टोरेज कहा जा रहा है जिस पर हम लोग गाना, टेक्स्ट, ग्राफिक और इमेज, तो किसका हो जाता है, जैसा कि देखिए मैंने बताया कॉम्पैक्ट डिस्क, ठीक, आपने देखा होगा जो हम लोग सी डी डी वी डी लेते थे उसमें आपने देखा होगा गाने आते थे, ठीक है। उसमें अगर हम लोग अपना कुछ भी राइट करके अगर किसी को कुछ देना है डॉक्यूमेंट वगैरह तो वो भी उसमें राइट करके हम लोग भेज सकते थे। ग्राफिक इमेज इमेज तो डाल ही सकते थे, फोटोज़, गाने और ये सब कुछ डाल ही सकते थे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका, कॉम्पैक्ट डिस्क हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। चलिए फिर लिखा है कि एंटीवायरस सॉफ्टवेयर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है। देखो जो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है वो हमारा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है और इस तरीके के सॉफ्टवेयर, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होते हैं ये आप लोग मेरे कंप्यूटर के ट्रिपल सी कंप्यूटर के नाम से एक फोल्डर पड़ा होगा, ट्रिपल सी लेवल के नाम से, आप लोग उसमें जाइए, आपको वहाँ पे यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के बारे में, ओपन सोर्स हो, ये सारे सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बहुत अच्छे से बताया गया है, ठीक है। तो एंटीवायरस सॉफ्टवेयर जो होता है वो हमारा यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होता है। एक ईमेल अकाउंट एक स्टोरेज क्षेत्र रखता है, ठीक है, रखता है। प्रायः इसे क्या कहा जाता है? देखो जब ईमेल अकाउंट में जो स्टोरेज क्षेत्र होता है उसको जो हम लोग कहते हैं वो हमारा होता है मेल बॉक्स। क्या होता है? Mail box. इसी बॉक्स में क्या होता है कि सारे के सारे हमारे ईमेल ईमेल स्टोरेज होते हैं। अब वो अगर आप ईमेल में कोई अटैचमेंट भी भेजते हैं तो वो भी सब इसी में स्टोर हो जाता है। तो इसलिए कहा गया कि ईमेल अकाउंट एक स्टोरेज क्षेत्र रखता है, इसे प्रायः क्या कहा जाता है? इसे मेल बॉक्स कहा जाता है। आईपी एड्रेस आपको पता ही है क्या कहा जाता है। आईपी एड्रेस वो एड्रेस होता है जिसके ज़रिए से आपका जो इंटरनेट सर्व जो करते हैं, इंटरनेट सर्व करते हैं, तो क्या होता है कि उसका एक एड्रेस होता है। आप कंप्यूटर पे जैसे ही आप अपना करेंगे तो उसका एक आईपी एड्रेस होता है, इसी एड्रेस से आपको फाइंड किया जा सकता है, लोकेट किया जा सकता है, ठीक। चलिए लो नीचे ही आ गया कि आईपी एड्रेस क्या होता है। आईपी एड्रेस वैसे तो इसकी फुल फॉर्म की बात करेंगे तो इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, तो और बाकी इसी के ज़रिए से, और ये नंबर सबका अपना अपना एक यूनिक यूनिक होता है, ऐसा नहीं है कि आपका अलग है, ये आपका जो है वही दूसरे को होगा। अगर एक ही जैसा सबका नंबर होगा तो हर किसी भी बंदे को ढूंढना होगा तो मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए आपने देखा होगा कि जब भी कभी कुछ होता है तो कहा जाता है कि आईपी एड्रेस से ढूंढ लिया जाएगा, तो वो आईपी एड्रेस यही एड्रेस होता है और सबका आईपी एड्रेस अलग-अलग होता है। आधुनिक एक बार लिखने योग्य ऑप्टिकल स्टोरेज मीडिया कौन सी? एक बार लिखने योग्य यानी कि सिर्फ एक बार उसको राइट किया जा सकता है और उसके बाद में उस पर राइट नहीं किया जा सकता। तो देखो जब इस तरीके की बात आती है, देखो जैसे डिजिटल पेपर है, जैसे आप ये देख रहे हैं, जैसे ये मेरा बोर्ड है, अब ये डिजिटल पेपर है, अब इसको हम चाहें जितने बार भी ऐसे लिखें और चाहें जितने बार भी इसको सब बिगाड़ दें, हम लिख सकते हैं, कोई समस्या नहीं। मैग्नेटो ऑप्टिकल डिस्क, इसका भी यही सेम प्रोसेस होता है कि इसको भी एक बार की नहीं, इसको भी हम लोग लिख सकते हैं। ये ब्रॉम वॉर्म डिस्क होती है, जो वॉर्म डिस्क होती है ये होती ही इसीलिए कि इसको सिर्फ एक बार लिखा जा सकता है, ठीक है। चलिए फिर ए you audio format किस कंपनी ने डेवलप किया था? देखो अब यहाँ पे दे रखे हैं एप्पल, सन, आपने इसमें से देखिए एप्पल का तो नाम सुना होगा, सन का नाम नहीं सुना होगा। फिर नेट नेटस्केप और कैसिको, फिर देखो नेटस्केप भी और कैसिको ये भी आपने सुने होंगे, लेकिन ये क्या है, ये एक अलग अलग तरीके के अलग ब्रांड हैं, लेकिन हैं ये मोबाइल से रिलेटेड ब्रांड हैं सारे के सारे। अब इसमें ऑडियो फॉर्मेट की बात आती है तो एस यू एन जो है यही हमारा एक ऑडियो फॉर्मेट सबसे अलग होता है। ऑडियो फॉर्मेट क्या सबसे अलग होता है, यही एक ऑडियो फॉर्मेट ही है इन चारों में से, ठीक है। और यही ऑडियो फॉर्मेट नहीं है, मतलब ऑडियो फॉर्मेट को डेवलप करता है। और ये जो एप्पल है ये हमारे क्या है, ये कह सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम भी है, ये अपने कंप एक एप्पल का ब्रांड भी है। और ये यहाँ पे नेटस्केप, ये आपने एक ब्राउज़र देखा होगा, नेटस्केप के नाम से ब्राउज़र आता है। और कैसिको ये भी हमारा जो है कंप्यूटर से रिलेटेड ही है। चलिए आगे देखते हैं 324, एम पी ई जी का मतलब क्या होता है? M P E G, M P E G, देखो एम से होता है मोशन, पी से होता है पिक्चर, ई से होता है एक्सपर्ट और जी से होता है ग्रुप। तो मोशन पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप, ये इसकी फुल फॉर्म होती है एम पी ई जी की, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं, मूवी काट दीजिए, मूवी काट दीजिए, तीसरा मोशन है, चौथा मूवी है, ती काट दीजिए। तीसरे में ही आपको मोशन दिख रहा है तो इसका तीसरा आंसर ही सही हो जाएगा। फिर लिखा है निम्न में कौन सा मालवेयर नहीं है, ठीक है। देखो जब मालवेयर की बात आएगी, ठीक, जो मालवेयर हमारे होते हैं ये हमारे एक तरीके से वायरस होते हैं, ये कंप्यूटर को हार्म करते हैं, ठीक। तो इसलिए देखो वॉर्म ये भी हमारा मालवेयर होता है, स्पैम ये भी मालवेयर होता है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ये हमारे एप्लीकेशंस होती हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं इस तरीके के, जिस तरीके का वर्क होता है, जैसे ब्राउजर हो गया, वीडियो फाइल्स को देखने के लिए हो गया, ऑडियो फाइल्स के लिए अलग हो गया, पिक्चर्स के लिए अलग हो गया, ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं। फिर आता है कंप्यूटर वायरस, ये भी हमारा मालवेयर होता है। तो उसने पूछा मालवेयर नहीं है, तो मालवेयर कौन सा नहीं है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर वाला मालवेयर नहीं है। 326, पिंग किस प्रकार की फाइल एक एक्सटेंशन है? जो पिंग है वो हमारी इमेज फाइल होती है, dot P I N G file होती है, सॉरी पी I N G नहीं, पिंग मतलब पी एन जी होता है, डॉट पी एन जी file. और आपने देखा होगा जब आप फॉर्म भरते हैं तो आपको दो तरीके के एक्सटेंशन मिलते हैं, एक तो मिलता है जे पी जी, दूसरा क्या मिलता है जे पी ई जी, ठीक है। ये दोनों हमारे आपको बहुत चर्चित भी हैं, फेमस भी हैं, इसलिए आपको ये दोनों पता होते हैं। बाकी आप कभी भी फ़ाइल खोलिएगा जब आपको कहीं पे भी कुछ उस फ़ाइल एक्सटेंशन के बारे में आए, खासकर जब फ़ोटोज़ के एक्सटेंशन के बारे में आएगा, कई सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं जो बताते हैं कि आपको किस किस तरीके के फ़ाइल इसमें आप ओपन कर सकते हैं, तो वहाँ पे आपको एक्सटेंशन देखने को बहुत मिलेंगे। तब आपको ये पी एन जी भी मिलेगा, जे पी ई जी मिलेगा, और ये भी J P E G, J P G और भी कई ऐसे फॉर्मेट आपको देखने को मिलेंगे। तो डॉट पी एन जी जो है किस प्रकार की फ़ाइल है, ये हमारी इमेज फ़ाइल है।
जो सॉफ्टवेयर मुफ्त उपलब्ध होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें ओपन सोर्स कहते हैं। तो देखो फ्री वेयर लिखा है, जो मुफ्त में है फ्री वेयर या ओपन सोर्स, इनको दोनों नाम एक ही होते हैं, मतलब नाम अलग अलग हैं, दोनों एक ही चीज़ हैं। फिर तीन सौ अट्ठाईस, तीन सौ अट्ठाईस में क्या है, कंप्यूटर हार्ड ड्राइव की क्षमता मापी जाती है। अभी देखो हम लोगों ने पीछे ही पढ़ा था कि वो प्रोसेसर की क्षमता पढ़ी थी कि तो वो किस में मापी थी, वो हम लोगों ने गीगा हर्टेज में। और यहाँ पे हार्ड ड्राइव की बात आएगी तो देखो हार्ड ड्राइव में हम लोग क्या डालते हैं, डेटा डालते हैं। और जब डेटा डालते हैं तो उसमें किस में मापी जाती है, एम बी पी एस में, ठीक है, कि कितने एम बी पी एस की स्पीड आ रही है, कितने एम बी पी एस का डेटा चला जा रहा है। जब आप लोग फ़ोन से भी डेटा शेयर करते होंगे तो उसमें आता है ना कि एक एम बी पी एस चल रहा, दो एम बी पी एस चल रहा, तो इसलिए इसकी क्या हो जाता है, तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि जब कंप्यूटर के हार्ड ड्राइव की बात करते हैं तो जब हार्ड ड्राइव जो है उसकी स्पीड मापने की बात आती है तो वो एम बी पी एस में मापी जाती है या मेगाबाइट में। ऐसे समझिए आप, ये मेगाबाइट, अच्छा इसमें एम बी पी एस दे रखा है, सॉरी आप एम बी पी एस को नहीं ले सकते हैं, ठीक है, ये बाइट्स में नापी जाती है, तो मेगाबाइट्स होना चाहिए था, ठीक, या तो मेगाबाइट्स होना चाहिए था। अब आप देखिए किसी भी ऑप्शन में मेगाबाइट नहीं दे रखा है तो आपको गीगाबाइट दे रखा है, तो आपको गीगाबाइट ही लेना पड़ेगा, एम बी पी एस को नहीं। हार्ड ड्राइव की क्षमता जब आप मापने की बात आएगी तो हार्ड ड्राइव की क्षमता हमेशा या तो मेगाबाइट में होनी चाहिए या गीगाबाइट में होनी चाहिए, एम बी पी एस में नहीं। उसकी स्पीड मापी जा सकती है, ठीक है, उसकी क्षमता नहीं। यहाँ पे मैं सॉरी गलत समझ गया था, यहाँ पे क्षमता की बात कर रहा है। तो देखिए क्षमता कभी भी एम बी पी एस में नहीं, क्षमता हमेशा या तो मेगाबाइट में होगी या गीगाबाइट में होगी, याद रखिएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, गीगाबाइट। चलिए आगे देखते हैं। अगर वहाँ पे स्पीड की बात करता तो, तो हम लोग उसको एम बी पी एस या जी बी पी एस ले सकते थे, लेकिन वहाँ पे उसने उसकी क्षमता की बात की थी, तभी देखिए इसका आंसर बी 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 ही आ रहा है। देखिए निम्न इनमें से कौन सी रैम एक विशेषता है, रैम की कौन सी एक विशेषता है जो वो हमसे पूछी गई। रैम में क्या होता है, इसकी सामग्री खो जाती है जब कंप्यूटर बंद हो जाता है। हाँ ये तो बिल्कुल सही बात है, ये वोलेटाइल होती है। या एक स्थायी स्मृति होती है, स्थायी होती है तो लाइट जाने के बाद वो कैसे ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल नहीं, ये तो गलत हो गया। इसे उन्नत नहीं किया जा सकता, यानी कि इसे बढ़ाया है, मॉडिफाइड नहीं किया जा सकता, ये कह रहे हैं, ये भी गलत है। आप रैम को बढ़ा सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। या आसानी से भ्रष्ट हो जाता है, नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा होता तो कंप्यूटर हमारा चल ही नहीं पाएगा, रन ही नहीं कर पाएगा। तो इसका सही क्या हो जाएगा कि कंप्यूटर जाने के बाद इसमें मेमोरी ख़त्म हो जाती है, मतलब जो भी चीज़ें उसमें आइटम पड़े होते हैं वो सारे के सारे ख़त्म हो जाते हैं। इनमें कौन कंप्यूटर हार्डवेयर निर्माता है? अब उसने हमसे हार्डवेयर निर्माता की बात पूछी है। देखो एस ए लैब्स, ठीक, अब जो कंप्यूटर बन के हार्डवेयर का निर्माण करेगा वो किसी लैब में ही हो सकता है। एप्पल, एप्पल हमारा क्या है, एक तरीके का मोबाइल ब्रांड है, या कह सकते हैं कि एक कंपनी है जो एप्पल नाम का मोबाइल बनाती है, उसके अलावा और ऐसा कोई नहीं। सन, ये भी आपको बता दिया था अभी पीछे, ठीक है। और ये आई बी एम, ये भी हमारा क्या है, एक तरीके से ये कह सकते हैं कि ये सॉफ्टवेयर बनाता है और ये एक इसका अपना मोबाइल भी आता है। दूसरा ये बिजनेस जो है, बिजनेस रिलेटेड जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं बिजनेस रिलेटेड, इस तरीके के काम करता है। और एस ए लैब्स जो है ये कंप्यूटर हार्डवेयर का निर्माण करती है। फिर 331, मूल रूप से ऑडियो सिस्टम के लिए विकसित डिजिटल डेटा के भंडारण के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक छोटा सा प्लास्टिक डिस्क, इसे क्या कहते हैं? प्लास्टिक डिस्क की बात कर रही हैं तो देखो इस तरीके से आएगा, जिसके अंदर इस तरीके से होता है और जिसमें एक चुम्बक लगी होती है, और ये जो इसको बोलते हैं फ्लॉपी डिस्क। ठीक है, जो डिजिटल डेटा भंडारण के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक छोटा सा प्लास्टिक डिस्क की बात कर रहे हैं तो जो प्लास्टिक डिस्क होता है वो हमारा कॉम्पैक्ट डिस्क होता है। अच्छा सॉरी, देखिए ये फ्लॉपी डिस्क होता है जिसमें हम लोग इस तरीके से होता है और इसमें एक गोले सा लगा होता है, एक साइड से इसको थोड़ा सा कट होता है, इधर से ही जाता है, और इसकी क्षमता कितनी होती है, मैक्सिमम एट एम बी तक हो सकती है इसकी क्षमता। फिर ऑप्टिकल डिस्क, ठीक, ऑप्टिकल डिस्क में क्या होता है, ऑप्टिकल डिस्क जो होती हैं वो भी हमारी सीडी के आकार में ही होती हैं, लेकिन इसका क्या होता है कि ये इसकी क्षमता थोड़ी सी कम होती है। ठीक है, और ऑडियो सिस्टम के विकसित डिजिटल डेटा भंडारण। फिर कॉम्पैक्ट डिस्क की बात आती है, कॉम्पैक्ट डिस्क हमारा इस तरीके से ही होता है, इसमें जो होती है भंडारण क्षमता उससे ज़्यादा होती है, और ये हमारा आज के टाइम में प्लास्टिक डिस्क के इसे ही कहते हैं। और जिप डिस्क, देखो जिप डिस्क नाम की कोई ऐसी डिस्क नहीं आती है, जिप फाइल होती हैं जो हम लोग कॉम्पैक्ट डिस्क में, ऑप्टिकल डिस्क में या हमारे फ्लॉपी डिस्क में हम लोग उसको डाल सकते हैं। जिप डिस्क का मतलब होता है किसी बड़े डेटा को कम डेटा में कन्वर्ट करके उसको जिप डिस्क में बना के रख देना, जिससे वो जगह को कम कंप्रेस मतलब ले उसको कंप्रेस कर देता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, कॉम्पैक्ट डिस्क। अधिकांश पीसी बूटअप पर एक पीप देते हैं, बीप देते हैं ताकि यह इंगित किया जा सके कि वे ठीक हार्डवेयर के अनुसार हैं। आप अपने पीसी को बूट करते और बीप नहीं मिलता, आपको पहले क्या जांचना चाहिए? देखो जब हमारा कभी ऐसी बात आएगी, आप खुद सोचिए, जैसे आप कोई मूवी लगा रहे हैं, आपको लगता है कि आपका साउंड लगा हुआ है, आप मूवी देखना चाह रहे हैं, तो आपने मूवी प्ले की तो आवाज़ नहीं आ रही, तो आप सबसे पहले क्या चेक करेंगे? यही चेक करेंगे ना कि उसमें जो साउंड लगा है उसका तार सही से लगा है, साउंड ऑन है या नहीं ऑन है, साउंड का वॉल्यूम बढ़ा हुआ है या नहीं बढ़ा हुआ है। ठीक है, तो ऐसे ही जब इसमें बीप की आवाज़ तो तभी आएगी, क्या आपके जो पीसी होता है, क्या पीसी में कहीं पे भी कोई साउंड लगा होता है? नहीं लगा होता है ना। तो देखो यहाँ पे पीसी की बात कर रहा है, ठीक, तो पीसी में कहीं पे भी साउंड नहीं लगा होता है, तो आवाज़ के लिए उसमें हम लोग साउंड अलग से इस्तेमाल करते हैं, एक्सटर्नल साउंड इस्तेमाल करते हैं। तो देखो हमें यही देखना पड़ेगा कि, कि साउंड जो है वो हमारे क्या हैं, उसमें लगे हुए हैं या नहीं लगे हुए हैं, और लगे हुए हैं तो उसमें वॉल्यूम ओपन हुआ है कि नहीं। तो हम लोग सबसे पहले क्या देखेंगे, साउंड। अगर हमारा साउंड सही है तब उसके बाद हम लोग कोई और चीज़ जाँच करेंगे। तो यहाँ पे सबसे सही पहले क्या देखेंगे कि स्पीकर हमारा लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ है।
फिर वर्ल्ड वाइड वेब पर जानकारी प्राप्त करने के लिए इनमें से कौन सा इस्तेमाल किया जाता है? देखो, जब ये बात करने की आती है कि डब्लू डब्लू, ये ट्रिपल डब्लू हम लोग कब इस्तेमाल करते हैं, ये कौन सा इस्तेमाल किया जाता है, ये पूछा जा रहा है। वर्ल्ड वाइड वेब की जानकारी प्राप्त करने के लिए इनमें से कौन सा इस्तेमाल किया जाता है। तो देखो, जो हम लोग जानकारी प्राप्त करते हैं तो क्या हम लोग कहीं भी ऐसे डब्लू डब्लू डाल लेते हैं ना? नहीं, हम लोग कहाँ डालते हैं, पहले तो वेब ब्राउज़र पे डालते हैं, और वेब ब्राउज़र पे जाने के बाद कहाँ डालते हैं, सर्च वाला जो ऑप्शन है ऐसे ऐसे करके एक कॉलम बना होता है, हम लोग इसी में ऐसे एस डबल टी पी, फिर ऐसे सेमी स्लैश, फिर उसके बाद में यहाँ पे डब्लू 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 डॉट जो भी हम लोगों को डालना होता है वो डालते हैं। वो हम लोग कहाँ डालते हैं, ये सर्च वाले ऑप्शन में, यानी कि सर्च इंजन में इसको डालते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, बत्तीस बिट संस्करण को विंडोज़ के चौंसठ बिट संस्करण में अपग्रेड करने के लिए क्या कदम होने चाहिए? इसे अपग्रेड नहीं किया जा सकता। बिल्कुल सही बात है, अगर ऐसा कुछ होता तो जिनके पास बत्तीस बिट का कंप्यूटर है वो लोग उसे किसी भी तरीके से जैसे अपडेट हो सकता है उसे अपडेट कर लेते, वो लोग बत्तीस बिट की जगह पे चौंसठ बिट क्यों इस्तेमाल करते हैं? देखिए बत्तीस बिट और चौंसठ बिट दोनों अलग-अलग तरीके के फॉर्मेट होते हैं। आप इनमें बत्तीस बिट का सॉफ्टवेयर चौंसठ बिट में नहीं डाल सकते हैं, चौंसठ बिट का सॉफ्टवेयर आप बत्तीस बिट में नहीं डाल सकते हैं। जब हम लोग इस टाइम करंट के टाइम में जब हम लोग विंडो इंस्टॉल करते हैं तो अगर आपकी विंडो ओरिजिनल है तो आपको उसमें दोनों ऑप्शन मिलते हैं कि आप क्या कौन सा इस्तेमाल करना चाहते हैं, बत्तीस बिट या चौंसठ बिट। फिर दूसरी सबसे बड़ी बात, आज के टाइम में जब जैसे ही आप विंडो डालेंगे तो विंडो आपकी बूट कराती है जब, तो वो तभी रीड कर लेती है कि आपका कंप्यूटर बत्तीस बिट का उसमें प्रोसेसर है या चौंसठ बिट का। अगर आपका बत्तीस बिट का है तो वो विंडो बत्तीस बिट वाली इंस्टॉल होती है, अगर चौंसठ बिट का है तो चौंसठ बिट वाली, ठीक है। तो वो अपने हिसाब से चलता है। तो एक सिस्टम पुनर्स्थापन सेटअप को चलाने और फाइलों को प्रतिस्थापित करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। डाउनलोड माइक्रोसॉफ्ट वेबसाइट की फाइल, ऐसा कुछ नहीं है। एक विंडोज़ अपडेट सेटअप चलाएं, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर अपडेट कर किया जा सकता तो लोग अभी तक सारे के सारे लोग अपडेट कर लेते हैं, तो इसे अपग्रेड नहीं किया जा सकता, ठीक है। याद रखिएगा कि विंडोज़ बत्तीस बिट और चौंसठ बिट को आपस में कभी भी अपग्रेड नहीं किया जा सकता है। <clears throat> फिर पैंतीस, वर्ल्ड वाइड वेब पर वेब पेजों को एक्सेस करने के लिए निम्न में कौन सा प्रोटोकॉल उपयोग किया जाता है? देखो, जब कि जब भी कभी हमें इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करने, कुछ भी खोजने की बात जब आती है, उसमें प्रोटोकॉल की बात आएगी, तो देखिए आप याद रखिएगा, एक आपको आईपी तो ज़रूर मिलेगा और साथ में टीएसपी, ये होता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल होता है, और ये होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, ठीक है। तो याद रखिएगा ये दोनों प्रोटोकॉल हमारे इंटरनेट से रिलेटेड होते हैं। तो देखिए ये हमारे पहले ऑप्शन में मिल जाएगा।
वर्ल्ड वाइड वेब, अच्छा सॉरी यार, यहाँ पे आपको वर्ल्ड वाइड वेब की बात कर रहा है, यानी कि डब्लू डब्लू, जब हम लोग डब्लू डब्लू डालते हैं ये कहाँ डालते हैं, अभी हमने ऊपर के क्वेश्चन में बताया था ये हम लोग कहाँ डालते हैं। ये हमारा ऐसे सर्च बॉक्स होता है, उसमें एच डबल टी पी, फिर ऐसे स्लैश लगा होता है, स्लैश के बाद हम लोग यहाँ पे W W W dot Google dot com ऐसे करके डालते हैं। तो ये सर्च वाले सर्च बॉक्स में जब डालते हैं तो ये सर्च बॉक्स में कहाँ डालते हैं और इसमें प्रोटोकॉल कौन सा लगता है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। ये ट्रांसफ़र करने के लिए यानी कि सर्च करने के लिए इधर से उधर, और इंटरनेट का प्रोटोकॉल सिर्फ इंटरनेट की बात करेगा, तब हमारे इंटरनेट के लिए ये दोनों यूज हो जाते हैं। तब यहाँ पे वर्ल्ड वाइड वेब की बात है, वर्ल्ड वाइड वेब हमारा सर्च करने के लिए होता है। ये किस प्रोटोकॉल पे चलता है, एस डबल टी पी। तो ये इस तरीके के प्रोटोकॉल क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, याद रखिएगा आप। देखिए ऐसे ही क्वेश्चन हम लोग जब पढ़ते हैं तो कई बार क्या होता है कि जल्दीबाजी में हम लोग ये ध्यान नहीं देते हैं कि कौन सा क्वेश्चन क्या कह रहा है, और उसको क्या करते हैं कि उसको हमें जब या तो आपको बहुत ज़्यादा पता होगा, देखिए गलतियाँ कब होती हैं जब आपको बहुत ज़्यादा पता हो, और तब भी होती हैं जब आपको बिल्कुल भी ना पता हो, तब तो गलतियाँ होंगी ही होंगी। बहुत ज़्यादा में इसलिए भी गलतियाँ हो जाती हैं क्योंकि अब हमको क्या है कि हमको टी एस पी और I P भी पता है, एस डबल टी पी भी पता है। तो क्या होता है, एस डबल टी पी हमारा ये होता है, ये हमारा एक तरीके से कह लेते हैं जैसे एच टी एम एल की ये कह लीजिए, एच टी एम एल का ये प्रोटोकॉल है कि जो एच टी एम एल में जैसे वेब पेजेस बनाए जाएंगे और वेब पेजेस को खोजने के लिए हम लोग जिसके जिस नियम से चलेंगे उसको हम लोग कहते हैं एस डबल टी पी। और इंटरनेट जिस नियम पे चलता है पूरा इंटरनेट, वो होता है टी सी पी या I P. ठीक, रिसाइकिल बिन को भेजे गए बिना एक फ़ाइल को डिलीट करने या हटाने की शॉर्टकट कुंजी क्या है, इसके लिए मैंने कल आपसे पूछा हुआ था, कल के सेट पेपर में आया हुआ था कुछ डिलीट करने के लिए, तो मैंने वहाँ पे पूछा था कि शिफ्ट प्लस डिलीट से क्या होता है, जो कि कमेंट में दिव्या सक्सेना ने उसका जवाब दिया हुआ था, बाकी आप लोगों ने किसी ने भी उसका जवाब नहीं दिया था। तो क्या होता है कि इसका सही आंसर होता है शिफ्ट प्लस डिलीट। आप शिफ्ट प्लस डिलीट से कुछ भी दबाएंगे, डिलीट करेंगे, वो डायरेक्टली डिलीट होगा, परमानेंट डिलीट होगा, वो रिसाइकिल बिन में नहीं जाएगा। फिर विंडोज़ सेवन में नया फोल्डर बनाने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है, ठीक, चलिए देखिए control plus alt plus N, control shift plus N, ठीक, आगे देखते हैं कंट्रोल एन। देखो कंट्रोल एन तो न्यू के लिए हो जाता है, न्यू फोल्डर के लिए नहीं होता है, न्यू फाइल्स के लिए होता है वो। और control shift plus N, alt shift plus N, देखिए आल्ट नहीं, हमारा ये control plus shift plus N, ये हमारा जब विंडो में कोई नया फोल्डर स्टार्ट करना होता है तो इसका इस्तेमाल किया जाता है।
तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, control shift plus N. Alt देखो, आल्ट मॉडिफाइड की ज़रूर होती है, लेकिन आल्ट के जो नियम चलते हैं वो थोड़े से अलग चलते हैं, ठीक है। ज़्यादातर चीज़ें जो भी नई चीज़ें बनानी है या नई चीज़ों को खोलना है या बंद करना है तो उसके लिए इस तरीके की चीज़ों में ज़्यादातर कंट्रोल ही यूज होता है, ये आप याद रखिएगा, ठीक। कंप्यूटर में फायरवॉल का उपयोग होता है। देखो ये एक तरीके की वॉल होती है, इस तरीके से पूरी एक वॉल बनी होती है, ठीक है। और जो इस तरीके की बॉल होती है, इस बॉल का क्या काम होता है, इस बॉल का काम होता है कि इसके पीछे जो हमारा कंप्यूटर है उसमें गैर जिसकी कोई जानकारी नहीं है उसको घुसने से रोका जाए, ये होता है, ठीक है। और ये क्या करती है, ये हमारे कंप्यूटर को सिक्योरिटी प्रदान करती है कि इसके पीछे कोई भी नहीं जाएगा, जिसको हम नहीं जानते हैं वो इसके पीछे नहीं जा सकता। तो ये हमको कंप्यूटर को क्या देती है, ये कंप्यूटर को ये देती है सिक्योरिटी देती है एक तरीके की। तो देखिए इसमें सिक्योरिटी दे रखा है, authentication, transmission, monitoring, security. Security इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये किसी को भी, किसी भी अनऑथोराइज्ड पर्सन को इसके पीछे नहीं जाने देती है। File extension PNG, PNG का मतलब क्या होता है, देखिए पीएनजी फाइल अभी मैंने बताया था डॉट पीएनजी, जो ये फाइल होती है हमारी इमेज के लिए होती है, बताया था। और इसका मतलब होता है <clears throat> पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स फाइल होती हैं, ठीक है। ये पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स फाइल होती है, ग्राफिक फाइल हमारी इमेज फाइल होती है और वही पोर्टेबल हो जाती है। तो देखो पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक फाइल इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर 340 नंबर, निम्नलिखित में कौन सा एक वैलिड यानी कि वैध डोमेन नेम एक्सटेंशन नहीं है? डॉट कॉम कॉमर्शियल के लिए, डॉट गवर्नमेंट गवर्नमेंट वेबसाइट के लिए, डॉट ओ आर जी ये किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है, और उपयुक्त सभी, तो ये तो सारे तो डोमेन नेम ही है तो सभी हो जाएगा। डॉट कॉम देखिए हमेशा एक कॉमर्शियल के लिए होता है, ठीक है, जिसके आगे भी डॉट कॉम लगा होगा तो इसका मतलब वो किसी कॉमर्शियल यूज के लिए वेबसाइट है, कॉमर्शियल के लिए वो डोमेन नेम जो है वो कॉमर्शियल है। डॉट जी ओ वी का मतलब होता है कि ये किसी गवर्नमेंट का डोमेन नेम है, यानी कि इसके जो वेबसाइट है या जो भी ये हमारी जो खुली हुई है वेब पेज खुला हुआ है ये गवर्नमेंट का है। उसमें अगर डॉट जी ओ वी, अगर गवर्नमेंट डॉट यू के है तो वो यू के की गवर्नमेंट के लिए है, डॉट इन है तो वो डॉट इंडिया के लिए, डॉट इस तरीके से गवर्नमेंट के आगे जिस भी देश का उसका कोड लिख दिया जाता है वो उस कोड की गवर्नमेंट से रिलेटेड हो जाती है। और dot O R G, O R G से हमारा डॉट ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है, ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए इस्तेमाल की जाती है। चलिए आगे देखते हैं। कंप्यूटर स्क्रीन में सेव एज डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए किस फंक्शन कीज़ का इस्तेमाल होता है? देखो सेव एज की जब बात करेगा, ठीक है, <coughs> सेव एज डायलॉग बॉक्स, और वो भी कौन सी फंक्शन की, फंक्शन की कौन सी होती है, एफ वाली। और जब सेव एज का डायलॉग बॉक्स ओपन करना होता है तो एफ ट्वेल्व दबाया जाता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। इस कंप्यूटर स्क्रीन पर सेव एज खोलना हो तो उसका जो बॉक्स ओपन होता है वो किससे होता है, एफ ट्वेल्व से। देखिए इसमें एफ ट्वेल्व चौथे नंबर पे है, ये चौथा नंबर इसका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, निम्न में कौन एक सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस है। देखिए जब सेकेंडरी की बात आएगी, ठीक है, एक प्राइमरी होती है और दूसरी सेकेंडरी होती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे अच्छा सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस नहीं है की बात कर रहा है, ठीक है, नहीं है, ठीक है। तो जो देखो सेकेंडरी, पहली बात तो याद रखिए जो प्राइमरी कौन सी होती हैं, जो प्राइमरी डिवाइसेस होती हैं, जो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइसेस होती हैं वो हमारी रैम और रोम होती हैं, ये कंप्यूटर में इनबिल्ड होके आती हैं, ठीक है। तो ये प्राइमरी। और सेकेंडरी कौन सी होती हैं, देखो जो सेकेंडरी फाइल्स होती हैं, ये सेकेंडरी फाइल्स हमको हमेशा एक्सटर्नल के रूप में कोई भी जो स्टोरेज डिवाइस हम लगाते हैं, चाहे वो पेन ड्राइव हो, चाहे मेमोरी कार्ड हो, चाहे हार्ड डिस्क हो, चाहे सीडी हो, चाहे डीवीडी हो, ये हमारी सब क्या होती हैं, ये सेकेंडरी में। तो सेकेंडरी स्टोरेज में देखो CD device secondary, hard disk secondary, DVD secondary, ठीक है, और रैम, रैम हमारी प्राइमरी हो जाती है, ठीक, याद रखिएगा इसको। चलिए आगे देखते हैं तैंतालीस नंबर, ठीक, तैंतालीस नंबर है, इनमें कौन सी इंटरनेट की विशेषता नहीं है। तो इंटरनेट मेल भेज सकते हैं, बिल्कुल। डिजाइनिंग, देखिए डिजाइनिंग तो पर्टिकुलर तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर आजकल के टाइम में देखा जाए तो बहुत सी वेबसाइटें ऐसी आ गई हैं जिस पे आप डिजाइनिंग भी कर सकते हैं। न्यूज़ ग्रुप हो सकता है, चैट भी हो सकती है। डिज़ाइनिंग का काम पर्टिकुलर के तौर पे तो नहीं हो सकता, उसने इंटरनेट की विशेषता पूछी तो इंटरनेट की विशेषता में खैर उसको अभी नहीं ले सकते हैं। चवालीस नंबर, कंप्यूटर वायरस कौन सा नहीं है, ये याद रखिएगा। ये शब्द बहुत गंदा होता है, जब ये को जब ये आता है तो क्वेश्चंस को गलत करा के ही जाता है। कई बार इसको देखते हैं तब तक मालूम हुआ हम क्वेश्चन को गलत कर चुके हैं। तो कौन सा नहीं है, कंप्यूटर वायरस की बात कर रहा है, तो अप्रैल फर्स्ट ये भी है, मेलिसा ये भी हमारा सॉफ्ट वायरस है, संडे ये भी हमारा वायरस है, पांडा, पांडा वायरस नहीं होता, पांडा शायद हमारे ख्याल से एक वेब ब्राउज़र है या कुछ इस तरीके से गेम है या कुछ भी है, ये वो नहीं है, तो पांडा इसका वो वायरस का प्रकार नहीं है। भारत के पहले द्विभाषी कंप्यूटर का नाम क्या है? देखो द्विभाषी की बात करेंगे यानी कि जिसमें दो भाषाएं सपोर्ट करता था, तो वो हमारा था सिद्धार्थ। क्या था? सिद्धार्थ जो था वो हमारा द्विभाषी कंप्यूटर था, ठीक, याद रखिएगा। ये परम अनुपम महावीर ये हमारे सब सुपर कंप्यूटर थे।
फिर वीजीए कार्ड उच्च रेजुलेशन कार्ड है, इसका रेजुलेशन कितना होता है? देखो जब वीजीए कार्ड की बात आएगी तो विजुअल ग्राफिक एरे होता है, शायद इसकी full form visual graphic array, हाँ। तो इसकी जो रेजुलेशन होता है वो 640 गुणे 480, ये इसका रेजुलेशन होता है, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये होते हैं हमारे पिक्सल के प्रकार होते हैं, ये विड्थ होती है, ये हाइट होती है, ठीक। ये याद रखिएगा कि इनसे जो है हमारे पिक्सल्स, पिक्सल्स का मतलब क्या होता है, पिक्सल्स हमारा स्क्वायर के शेप में एक छोटा सा ग्राफिक होता है जो हमारी पिक्चर्स के कलर, क्वांटिटी और उनको मिलके एक कह सकते हैं कि एक पूरा पिक्सल, कई पिक्सल मिलके हमारे एक पिक्चर को तैयार करता है और उन्हीं पिक्सल्स से ही हमारे उसकी क्वालिटी निर्धारित होती है कि ये कितनी अच्छी क्वालिटी में होगा। जैसे आपके अगर पिक्सल बहुत ख़राब हैं, ठीक है, तो आप पिक्चर जब देखेंगे तो उसकी फ़ोटो जो फ़ोटो जो देखेंगे वो काफ़ी फटी हुई होगी, उसमें पिक्सल दूर से दिखाई देंगे कि इतने इतने दूर पे, तो वो फटा हुआ दिखाई देता है। लेकिन उसके जितने अच्छे पिक्सल होते हैं तो क्या होता है, वो आप पिक्चर को कितना भी जूम कर लीजिए वो फटी हुई नहीं दिखाई देगी, बिल्कुल वैसे के वैसे ही दिखाई देगी। तो जो उच्च रेजुलेशन होता है वीजीए कार्ड का, अगर आप इतने रेजुलेशन का यानी कि 640 गुणे चार सौ अस्सी का पिक्सल लेते हैं तो आप किसी भी तरीके से पिक्चर को देखिएगा, आपका कभी उसमें दिक्कत नहीं आएगी, ठीक। चलो छठा नंबर देखते हैं। शॉर्टकट तैयार करने के लिए फंक्शन कीज के अलावा किन कुंजी का प्रयोग किया जाता है? देखो जब भी शॉर्टकट तैयार किया जाता है तो आपने देखा होगा उसने कहा फंक्शन कुंजी यानी कि एफ वाली कुंजी, इनके अलावा एक मॉडिफायर कुंजी जो होती हैं जिनको हम लोग कॉम्बिनेशन कीज़ भी बोलते हैं, वो हमारी कंट्रोल प्लस आल्ट वाली जो होती हैं, ये इनको हम मॉडिफायर या कंट्रोल के कॉम्बिनेशन कीज़ भी बोलते हैं। देखो कॉम्बिनेशन कीज़ इसका सही आंसर हो जाएगा। 348, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में डेटा स्टोर करने की सबसे छोटी इकाई क्या है? देखो सबसे छोटी इकाई जो अगर बात करेंगे तो वो हमारी फ़ाइल होती है। क्या होती है? फ़ाइल। तो फोल्डर के अंदर तो कई फाइल्स आ सकती हैं, तो इसीलिए फोल्डर को नहीं ले सकते हैं, इसमें जो है हमारा फाइल को लिया जाएगा। विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है कैसा है? Single user, multi user. देखो जो विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करेंगे तो वो हमारा सिंगल यूज़र है, लेकिन उस पर वर्क हम लोग मल्टी यूज़र करते हैं। जैसे कई लोग एक, एक ऑपरेटिंग सिस्टम से हम लोग कई लोग काम कर सकते हैं, तो वो जो होता है वो हमारा होता ये जो है विंडोज़ जो ऑपरेटिंग सिस्टम वो सिंगल है। जैसे डॉस होता है सिंगल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। निम्नलिखित में कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? Linux operating system, open Solaris operating system है, विंडोज ये भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो यही ऑप्शन, ये कोई भी सभी तो ऑपरेटिंग सिस्टम दे रखे हैं, तो चौथा ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। 351, ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में निम्नलिखित में से कौन से सही हैं? देखो ओपन ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में अगर बात करेंगे तो देखिए कल भी इस तरीके का एक क्वेश्चन आया था जिसमें रिएक्ट ओएस, हाइको ओएस, ये तो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों हैं। ओपन सोलारिस अभी ऊपर बताया, फ्री बीएसडी यानी कि जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जिनको कह सकते हैं, तो ये भी हमारा फ्री है तो ओपन सोर्स हो जाएगा। चलिए और देखते हैं इसके क्या क्या दे रखे हैं। उबंटू हमारा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ओपन सोलारिस ये भी हमारा ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, तो यानी कि ये तो सभी हो जाएंगे, तो सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए फिर दिया है आईपी एड्रेस किस क्लास से संबंधित है। देखो ये हमारा क्लास बी का है, क्लास बी का ये ऑपरेटिंग सिस्टम ऑपरेटिंग सिस्टम बता रही है। आईपी एड्रेस जो है ये हमारा क्लास बी का ऑपरेटिंग सिस्टम है। देखिए इस तरीके के हमारे साथ चार ब्लॉक क्लास होते हैं, ऑपरेट इसके आईपी एड्रेस के चार क्लास होते हैं, उन्हीं में हम सभी वर्गों को बांटा जाता है कि ये किस वर्ग में कौन सा जाएगा। पोर्ट्रेट और लैंडस्केप किसके प्रकार हैं? देखो ये पेपर साइज होते हैं, ठीक है, पेपर साइज बता रहे हैं। पेपर जो हम लोग जो फोटोकॉपी कराते हैं तो उसमें जो पेज का ओरिएंटेशन होता है, पेपर नहीं पेज का ओरिएंटेशन होता है, यानी कि पेज आप फोटोकॉपी किस तरीके से लेना चाहते हैं, ये इस तरीके से, ये पोर्ट्रेट या आप लैंडस्केप मोड में, जिस मोड में लेना चाहते हैं ये पेज का ओरिएंटेशन होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, पेज ओरिएंटेशन। फिर निम्नलिखित में कौन सा file format power point show में जोड़ा जा सकता है? तो देखो जेपीजी हम उसमें जोड़ सकते हैं, जीआईएफ फाइल तो बनी, उसमें प्रेजेंटेशन है तो जीआईएफ फाइल तो हो ही जाती है। डॉट वेब ये हमारी एमपी थ्री फाइल होती है, ये भी हम उसमें जोड़ सकते हैं। तो ये तो सभी जोड़ सकते हैं क्योंकि प्रेजेंटेशन बना रहे हैं तो प्रेजेंटेशन में कहीं पे भी हम म्यूजिक डाल सकते हैं, पिक्चर्स को भी हम ऐड कर सकते हैं, जीआईएफ फाइल को भी ऐड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए किस शॉर्टकट का प्रयोग किया जाता है? डॉक्यूमेंट प्रिंट करने के लिए कंट्रोल प्लस पी, याद रखिएगा। तो देखिए इसमें क्या हो जाएगा, ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा, control plus P. Microsoft power point में अधिकतम जूम प्रतिशत, अरे ये तो कितने बार क्वेश्चन आया अभी तक हम लोगों ने जितने सेट पेपर किए हैं तो लगभग हर दूसरे सेट पेपर में एक बार ये क्वेश्चन आ ही जाता है। तो इसका पावर पॉइंट का अधिकतम जूम प्रतिशत कितना होता है, फोर हंड्रेड। ठीक ठीक लिखा है तीन सौ सत्तावन क्वेश्चन में कि इक्वल टू सम ब्रैकेट के अंदर S three ratio S ten किसका उदाहरण है? तो देखिए ये जो उदाहरण होते हैं ये हमारे होते हैं फार्मूले के। इक्वल टू से जो भी चीज़ें स्टार्ट होती हैं एक्सेल में वो सब फार्मूले के लिए यूज की जाती हैं, तो इसका सही आंसर फार्मूला हो जाएगा। फिर तीन सौ अट्ठावन, किस शॉर्टकट की का उपयोग सिलेक्टेड वर्ड को डॉक्यूमेंट को हटाने के लिए किया जाता है? देखो जब हटाने की बात आ रही है तो हमने क्या बताया था कि ऐसे करके जब एक्स होता है इसका मतलब क्या होता है, काटना, और काटना मतलब हटाना। तो कंट्रोल के साथ में जब आप इसको कंट्रोल के साथ में काटेंगे तो वो चीज़ हट जाएगी। तो कंट्रोल के साथ आप काटिए, हट जाएगी चीज़, तो इसीलिए कंट्रोल प्लस एक्स होता है चीज़ को हटाने के लिए। अब चलिए अब इनकी सबकी फुल फॉर्म को आपके बता देते हैं क्या होता है। कंट्रोल सी होता है हमारा कॉपी करने के लिए, कंट्रोल जेड का मतलब होता है अंडू, कंट्रोल एक्स से काटा जाता है, कट करना होता है, और बाई हमारा होता है रीडू होता है, अंडू को जो वापस लेके आता है उसे रीडू बोलते हैं।
फिर क्वेश्चन नंबर उनसठ, निम्न में कौन वेब ब्राउज़र नहीं है? देखो वेब ब्राउज़र की सफारी हमारा वेब ब्राउज़र है, ओपेरा वेब ब्राउज़र है, क्रोम ओएस ये भी हमारा खाली ये क्रोम पहले तो स्पेलिंग ये नहीं है, C H R O M E होता है क्रोम, ठीक। ये ओ एस लिखा है तो सिंपल सी बात, पहले तो क्रोम ये ओ एस लिखा है, ऑपरेटिंग सिस्टम है ये, और हमसे वेब ब्राउज़र नहीं है, जब ऑपरेटिंग सिस्टम है तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर 360, निम्नलिखित में कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? फिर आउटपुट डिवाइस प्लॉटर हमारा प्रिंटर है, आउटपुट डिवाइस हो गया। प्रोजेक्टर आउटपुट डिवाइस हमको पिक्चर दिखाता है उस पर, ठीक है। साउंड कार्ड साउंड देता है ये तो, ठीक है, जो साउंड देगा सिंपल सी बात वो तो हमें आउटपुट दे ही रहा है। फिर इनमें से कोई नहीं, तो ये तो अगर सब सारे आउटपुट डिवाइस हो गए तो इनमें से कोई नहीं, इसका सही हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा अनुवादक निष्पादन में धीमा है, यानी कि कौन सा ऐसा इसमें जो है कन्वर्टर है जो काफ़ी धीमा है, ठीक। देखो कंपाइलर, कंपाइलर आपको मैंने बताया था कि कंपाइलर क्या होता है कि ये पूरे एक बार में एक पूरे जो पैराग्राफ होता है उसको एक बार में कंपाइल कर देता है। इंटरप्रेटर, इंटरप्रेटर जो होता है ये एक बार में सिर्फ एक लाइन को ही कंपाइल मतलब कन्वर्ट कर सकता है। असेंबलर क्या होता है, असेंबलर का जो काम होता है वो हमारा हाई लेवल लैंग्वेज को जो है उसमें मशीनी लैंग्वेज में बदलना होता है, और ये भी काफ़ी हद तक देखा जाए तो ये भी चीज़ों को अच्छे तरीके से कंपाइलर के तरीके से ही वर्क कर लेता है। लेकिन इंटरप्रेटर जो होता है ये सिर्फ एक लाइन को एक बार में कर सकता है, एक लाइन भी नहीं कह सकते हैं, ये कह सकते हैं कि ये एक बार में ये, ये कंपाइलर और असेंबलर ये एक बार में पूरे सोर्स कोड को कर सकते हैं, और ये जो है लाइन बाई लाइन करता है, तो ये काफ़ी धीमा होता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? <clears throat> प्रमुख मेमोरी किसकी सहायता से, समन्वय मतलब हेल्प से कार्य करती है, तो वो किसकी हेल्प से कार्य करती है? देखो कंप्यूटर में जो भी कार्य होते हैं वो सीपीयू की हेल्प से होते हैं, याद रखिएगा। कंप्यूटर में सारे कार्य सीपीयू या सीपीयू क्या होता है, इसका माइंड होता है, ये कह सकते हैं कि उसका दिमाग होता है, तो इसलिए इसकी सहायता से ही सारे काम किए जाते हैं। तो प्रमुख मेमोरी हो चाहे कोई भी मेमोरी, तो सीपीयू की सहायता से इसका सही आंसर हो जाएगा। सारे कंप्यूटर में लागू होती है, सारे कंप्यूटर हमारे किस भाषा पे चलते हैं? मशीनी भाषा पे, तो उसमें कौन सी भाषा लागू हो जाएगी? मशीनी भाषा। निम्न में कौन सा ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण है? ऑप्टिकल डिस्क की बात की जा रही है, चलिए देखते हैं। मेमोरी डिस्क, मैग्नेटिक डिस्क और डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। ये डिजिटल जो वर्सेटाइल डिस्क दे रखा है यही हमारा जो ऑप्टिकल डिस्क का उदाहरण हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर की घड़ी की स्पीड की गणना की जाती है, ठीक। देखो जब कंप्यूटर के स्पीड की जो घड़ी होती है वो हमारी बिट में मापी जाती है। जो कंप्यूटर स्पीड में आपने देखा होगा यहाँ पे एक घड़ी सी चलती है ऐसे करके, तो ये इसकी जो स्पीड मापी जाती है वो बिट में मापी जाती है, ठीक है। ये हो जाएगा बिट। ये गीगाबाइट और मेगाबाइट में तो उसकी मेमोरी की जो है स्पीड मापी जाती है।
इंटरनेट पर प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है, इंटरनेट पर जो प्रयुक्त कंप्यूटर लैंग्वेज है वो कौन सी है? देखो जो इंटरनेट पे प्रयुक्त जो हमारी <clears throat> जो लैंग्वेज होती है वो हमारी जावा लैंग्वेज होती है। कौन सी लैंग्वेज होती है? जावा, ठीक है, याद रखिएगा। कोबोल ये कॉमन ओरिएंटेड बिजनेस लैंग्वेज होती है। बेसिक इससे जो है काफ़ी अभी जो अब तो खैर कंप्यूटर में बेसिक लैंग्वेज का यूज ही ख़त्म धीरे धीरे हो रहा है, बहुत कम यूज अब बेसिक लैंग्वेज का होता है। और पास्कल ये भी हमारी लैंग्वेज, ये हाई लेवल लैंग्वेज है। चलिए आगे देखते हैं। ये देखिए इसके यहाँ पे भी आंसर ए ही दे रहे हैं। चलिए तीन सौ सड़सठ, मदरबोर्ड में क्या रहता है जो मदरबोर्ड पर सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है? देखो जब ये क्वेश्चन कल भी आया था, बस इसकी लैंग्वेज थोड़ी सी डिफरेंट थी, वो थोड़ी सी चेंज थी। तो जो मदरबोर्ड पर जो रहता है सीपीयू को दूसरे पुर्जों से जोड़ता है वो होता है हमारा बस, यानी कि सिस्टम बस जो होती है वो एक पुर्जे को दूसरे पुर्जे से जोड़ने का काम करती है। बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास कब हुआ था? देखो बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास 1964 में हुआ था। इस ये क्वेश्चन शायद हमने किसी सेट पेपर में कराया हुआ है, आप लोग इसको देखिएगा। चलिए फिर कोडांतर एक प्रोग्राम है, ठीक है, वह निम्नलिखित में से किस प्रोग्राम का रूपांतरण है? देखो कोडांतर जो प्रोग्राम होता है वो हमारा कोडांतरण से मशीन तक होता है, यानी कि ये कह सकते हैं कि जो जैसे हमारा कंपाइलर होता है वो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी में चेंज करता है, ऐसे ही कोडांतर होता है, ये क्या करता है, ये मशीन तक रहता है। मल्टी प्रोसेसिंग होती है, जो मल्टी प्रोसेसिंग होती है, मल्टी से मतलब कई और प्रोसेसिंग मतलब प्रोसेसिंग जो एक प्रो, मतलब प्रोसेस करे, तो ये होती है किसके द्वारा आती है? एक प्रोसेसर के द्वारा होती है। जब प्रोसेसिंग हो रही है तो वो प्रोसेसर के द्वारा होगी, बिना किसी प्रोसेसर के प्रोसेसिंग नहीं हो सकती, एक से अधिक प्रोसेसर होंगे तो देखो मल्टी प्रोसेसिंग जरूर है, लेकिन मल्टी प्रोसेसर नहीं है, मल्टी प्रोसेसिंग है। प्रोसेसिंग कई प्रकार की हो सकती है, जैसे आपने सर्चिंग की प्रोसेसिंग अलग चल रही है, वीडियो की प्रोसेसिंग अलग चल रही है, और आपका ये कह सकते हैं कि फिर एम पी थ्री की अलग चल रही है, आप वीडियो देख रहे हैं उसकी अलग चल रही है। तो देखो ये मल्टी प्रोसेसिंग होती है, ये प्रोसेसर के द्वारा होती है, तो एक ही प्रोसेसर से मल्टी प्रोसेसिंग हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है। सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर तो नहीं कह सकते हैं, कंप्यूटर का दिमाग क्या होता है। फिर माइक्रोचिप, माइक्रोचिप, अच्छा माइक्रो और माइक्रो, अच्छा सभी कथन सत्य है। देखो माइक्रो नहीं होती है, माइक्रो होती है, M A C R O, micro होती है। ये हमारे जो है उसके दिमाग कहा जाता है, जिसको हम लोग सी पी यू भी कहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट माइक्रोचिप के द्वारा ही होती है। निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी है, जो ऑप्टिकल मेमोरी होती है वो पूछी जा रही कौन सी है, तो वो सी डी रोम हो जाएगी, जो कि सबसे ऑप्टिकल मेमोरी जो है, ये ऑप्टिकल मेमोरी में अगर कोई कॉमन मेमोरी, कॉमन यूजेस पूछे जाते हैं कि कौन सी ऑप्टिकल मेमोरी ऐसी है जो कॉमन है जिसको सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, तो वो सी डी रोम ही यूज की जाती है।
फिर तीन सौ तिहत्तर, सीपीयू और आईओ के बीच में सिग्नल के मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है? देखो जो सीपीयू और इनपुट और आउटपुट के बीच में जो सिग्नलों को जो मूवमेंट जो करता है वो हमारा कंट्रोल यूनिट करती है। कौन? सी ओ। ठीक, ये क्या करती है? सी यू होता है, सी ओ नहीं, सी यू होता है कंट्रोल यूनिट। यही हमारे जो इनके इनपुट और आउटपुट के बीच के सिग्नल जो होती हैं उनको मूवमेंट को जो है कंट्रोल करती है। और कंट्रोल कौन करता है? Control unit. पूरे कंप्यूटर की कोई भी यूनिट को कंट्रोल करना होगा तो वो कंट्रोल यूनिट ही कंट्रोल करती है। चलिए तीन सौ चौहत्तर, कौन सा हार्डवेयर डिवाइस जो डेटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित कर देता है? देखो इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करने की बात हो रही है तो देखो इन जो डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित कर रहा है तो देखो जो प्रोसेसर होता है वही प्रोसेस करेगा और प्रोसेस करने के बाद ही हमारे डेटा को इंफॉर्मेशन में परिवर्तित कर देगा, तो इसका सही आंसर प्रोसेसर हो जाता है। तीन सौ पचहत्तर, प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग क्या हैं? ठीक, देखो प्रोसेसर के तीन प्रमुख भाग मैंने आपको बताया था। एक तो याद रखिएगा हमेशा ए एल यू होता ही है, रजिस्टर होता ही है और control unit C U. A L U, C U और रजिस्टर, ये तीन चीज़ें हमेशा याद रखिएगा, यही कंप्यूटर के तीन प्रोसेसर के मुख्य भाग होते हैं। अगर ये तीन नहीं होंगे तो आप कंप्यूटर को किसी भी तरीके से आप स्टार्ट कर लीजिए, आप कंप्यूटर में कोई वर्क नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नौवां पेज, फिर लिखा है कंप्यूटर के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का जो फंक्शन पूछा है कि कंप्यूटर का क्या है, तो देखो जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी एक सीपीयू, यानी कि एक तरीके से कह सकते हैं कि प्रोसेसर, जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है वो प्रोसेसर में आ जाती है, कंट्रोल यूनिट भी है। ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट तो प्रोसेसिंग करती है, तो यानी एक प्रोसेसर हो गया। प्रोसेसर करके अभी हमने कितने पार्ट बताए थे? तीन। तो उसमें कौन सा था? एक एल यू था, वो गणितीय गणनाएँ करता है। ठीक है, और उसमें जो कंट्रोल यूनिट थी कंट्रोल करती है, और रजिस्टर जो है तो मेमोरी होता है। तो गणितीय गणनाएं प्रोसेसिंग करता है, वही हमारा सीपीयू यूनिट का फंक्शन हो जाता है। तीन सौ सतहत्तर, किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त प्रायः कौन सी होती है? किसी कंप्यूटर के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा। अच्छा देखो जो बच्चों की भाषा आएगी तो वो लोगो भाषा होती है। कौन सी भाषा होती है? लोगो। बच्चों के लिए यही भाषा बनाई गई है, लोगो। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लोगो। फिर तीन सौ अठहत्तर, यूनिक्स नामक ऑपरेटिंग प्रणाली विशेष रूप से किस हेतु प्रयोग में लाई जाती है? देखो यूनिक्स की बात किया जा रहा है तो देखो ये यूनिक्स का मेन काम होता है वो हमारे वेब सर्वर्स को बनाने के लिए किया जाता है। यूनिक्स का काम जो होता है, यूनिक्स जो वेब सर्व, ये जो हमारा ये ऑपरेटिंग सिस्टम है ये वेब सर्वर्स के लिखने के लिए होता है। जो वेब सर्वर्स होते हैं हमारे, इनको लिखने के लिए यूनिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो देखिए इसमें वेब सर्वर ये रहा चौथा ऑप्शन, इसका सही हो जाएगा।
379, गेम खेलना किससे आसान हो जाता है? तो देखो गेम खेलना माउस कीबोर्ड, आज के टाइम में तो बहुत से गेम हमारे माउस से भी खेले जाते हैं, कीबोर्ड से भी, वरना जॉयस्टिक से अगर आ जाए तो इसमें जॉयस्टिक सही होगा। देखिए इसमें जॉयस्टिक आ गया तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जॉयस्टिक। चलिए 380, जब पीसी किसी डॉक्यूमेंट पर कार्य करते हैं तो डॉक्यूमेंट अस्थायी रूप से स्टोर हो जाता है। देखो जब अस्थायी रूप से कहा जाए, अब आप सीधी सी बात समझ लिए, जब अस्थायी रूप से का मतलब होता है कि लाइट चली जाए तो वो डेटा ख़त्म हो जाए, तो अस्थायी रूप से जब जाएगा तो रैम में ही डेटा आपका लाइट जाने के बाद ख़त्म हो जाता है, तो अस्थायी रूप से ये रैम में हो जाएगा। फिर 381, ऐसे सीरीज जिस स्थान पर सिस्टम यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहते हैं? अभी जब हम लोग जब बात कर रहे थे कि जब उनके जो जोड़ने का काम किसका कर रहता है, वो बस जोड़ने का काम करता है कि इस पोर्ट से उस पोर्ट तक लेके जाना है, उसे जोड़ने का काम बस को करता है। लेकिन जब जोड़ा किससे जाता है, उसने कहा ऐसे सीरीज जिस स्थान पर यूनिट से जुड़ते हैं उसे क्या कहते हैं। आपने देखा होगा कि अगर हम लोग पेन ड्राइव लगाना चाहें तो वो किस में लगता है, ऐसे करके होता है। आपने देखा होगा यहाँ पे एक ऐसे होगा, एक ऐसे करके। तो जब अगर हमें उसमें सिस्टम यानी कि पेन ड्राइव को जोड़ना है तो कहाँ लगाएंगे? एक पोर्ट होता है, कौन सा, यूएसबी पोर्ट इस तरीके से होता है, तो उसको क्या कहते हैं, पोर्ट। फिर लिखा है 82 नंबर में, फ्लॉपी डिस्क किस प्रकार की मेमोरी से संबंध रखती है? देखो फ्लॉपी डिस्क जो है वो हमारी एक्सटर्नल मेमोरी हो जाएगी, चाहे डिस्क किसी भी तरीके की होगी, चाहे ऑपरेट वो क्या नाम आपका फ्लॉपी डिस्क हो, आपका हार्ड डिस्क हो, सीडी ड्राइव हो, इस तरीके की ये जो चीज़ें होती हैं जो भी हम लोग बाहर से लगा सकते हैं वो सब हमारी एक्सटर्नल हो जाती हैं। फिर कंप्यूटर भाषा जावा के आविष्कारक कौन थे? अच्छा ये पेज ख़त्म हो गया। चलिए इसके दूसरे तरफ देखते हैं पेज नंबर 10 पे कि इसके आविष्कारक कौन-कौन थे। हम्म, जावा के आविष्कारक पूछा जा रहा है तो आईबीएम, माइक्रोसॉफ्ट, सन माइक्रोसॉफ्ट। हाँ, जावा जो है हमारी सन माइक्रोसॉफ्ट ने बनाई थी। उसके बाद की जो ज़्यादातर लैंग्वेजेस हैं वो हमारा माइक्रोसॉफ्ट उस पर काम कर रहा है या आईबीएम काम करता है। ठीक है, तो इसके लिए सही आंसर सन माइक्रोसॉफ्ट हो जाएगा। कंट्रोल शिफ्ट एंड आल्ट कौन सी कुंजियाँ होती हैं? ये मैंने आपको बताया था कि ये मॉडिफायर कुंजियाँ होती हैं। कैसी होती हैं? मॉडिफायर। ये देखिए इसका आंसर सही मॉडिफायर हो जाएगा। ठीक, याद रखिएगा कंट्रोल शिफ्ट और ऑल्ट की कुंजियाँ जो होती हैं वो मॉडिफायर कुंजियाँ होती हैं। ओहो सॉरी, 385 में क्या है, रैम किस तरह की मेमोरी है? अभी बताया रैम क्या होती है, मुख्य मेमोरी होती है और ये हमारी वोलेटाइल मेमोरी होती है और इसमें डेटा जो है लाइट जाने के बाद बंद ख़त्म हो जाता है, तो ये मुख्य मेमोरी होती है।
अधिकांश प्रोडक्ट किस, अधिकांश प्रोडक्ट प्रोडक्ट पर प्रिंटेड लाइन के पैटर्न को क्या कहते हैं? जब आपको मैंने बताया था कि कोई भी पैटर्न होता है, कोई भी आप चीज़ खरीदते हो उस पर आपने देखा होगा इस तरीके से महीन महीन सी लाइंस बनी होती हैं और उस पर इधर से नंबर लिखे होते हैं ऐसे करके। तो ये क्या कहलाता है? ये बार कोड कहलाता है। क्या कहलाता है? ये बार कोड। और यही उसने पूछा कि अधिकांश प्रोडक्ट पर प्रिंट लाइन के पैटर्न को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? बार कोड कहते हैं। फिर निम्न में कौन सा आउटपुट डिवाइस नहीं है? अब आप इनपुट ढूंढ लीजिए। देखिए प्लॉटर बहुत बड़ा प्रिंट निकालने के लिए, प्रिंट जैसे हमारा किसी तरीके का नक्शा हो गया, पेंटिंग हो गई, ये प्लॉटर का काम होता है। प्रिंटर हमारे सारे आउटपुट डिवाइस होते हैं, प्लॉटर भी एक तरीके का प्रिंटर होता है। मॉनिटर हमारा आउटपुट डिवाइस है, ये सॉफ्ट कॉपी दिखाता है। टच स्क्रीन ये जो है हमारा आउटपुट डिवाइस, इसको नहीं कह सकते हैं क्योंकि अगर टच स्क्रीन है तो हम जैसे मोबाइल हमारा टच स्क्रीन होता है तो उसमें हम लोग माउस लगा के इनपुट देते हैं क्या? नहीं, हम लोग तो टच करके ही इनपुट दे देते हैं। तो टच स्क्रीन हमारा कैसा हो जाएगा? वो हमारा इनपुट डिवाइस हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री एट एट, निम्न में कौन रैम नहीं है? रैम की बात कर रहा है। पी रैम ठीक है, रैम होती है, फ्लैश मेमोरी होती है, रैम नहीं कह सकते हैं। एस आर एम रैम नहीं है, हाँ रैम नहीं कह सकते हैं, नहीं रैम नहीं है पूछ रहा है ना, सॉरी। इसने पूछा है कि निम्न में कौन रैम नहीं है। तो देखो ये ई प्रोम होता तब तो ठीक है, तो ये हमारा रैम ये प्रकार नहीं होता। फ्लैश हमारी रैम का ही, एस आर एम रैम का ही, डी रैम ये भी हमारा रैम का ही प्रकार होता है। तो ये रैम नहीं है, ये पी राम जो है, पी रैम जो दे रखी है, ये हमारा रैम का कोई प्रकार नहीं होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 389, कौन सी डिवाइस प्रोग्राम और डेटा के बीच का अंतर समझ सकती है? कौन सी ऐसी डिवाइस है जो प्रोग्राम और डेटा के बीच का अंतर समझ सकती है? तो देखो जब हमारे पास प्रोग्राम और डेटा, हमको इन दोनों का अंतर पता होना चाहिए कि ये क्या होता है। देखो प्रोग्राम क्या होता है, ये हमारा इन्फॉर्मेशंस का एक समूह होता है जो प्रोग्राम बनाता है, जिसको हम लोग सॉफ्टवेयर भी कह सकते हैं। और डेटा क्या होता है, डेटा हमारा फाइल्स का एक समूह कह सकते हैं कि होता है, ठीक है। तो देखो इसमें प्रोग्राम और डेटा दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं और जो इनमें अंतर समझता है वो माइक्रो प्रोसेसर होता है। क्या होता है? माइक्रो प्रोसेसर, जो कि हमारे कंप्यूटर में लगा होता है, जिसको हम लोग एक तरीके से सीपीयू कहते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और जो प्रोसेसर होता है वो इंटेल द्वारा बनाया जाता है और जो इसमें दोनों में अंतर करता है, अगर वो अंतर नहीं कर पाएगा तो फाइल को प्रोसेस ही नहीं कर पाएगा कि कौन सी फाइल को कहाँ भेजना है और उसका क्या काम है। तो ये किसका काम होता है? ये माइक्रो प्रोसेसर का काम होता है। और आप लोग मुझे बताइएगा कि माइक्रो प्रोसेसर किस जनरेशन में यूज किए गए, आप मुझे कमेंट में इसका आंसर दीजिएगा।
तीन सौ नब्बे, स्टोरेज की थोड़ी सी जगह में बहुत सी फाइल को स्टोर करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? देखो ये फाइल एडजस्टमेंट जो दे रखा है, इससे फाइल का तो एडजस्टमेंट किया जा सकता है कि एडजस्टमेंट का मतलब होता है आप उसको किसी नाम में लगा दीजिए, उसको किसी सीक्वेंस में लगा दीजिए, ये एडजस्टमेंट हो गया। फाइल रीडिंग, फाइल रीडिंग हो जाता है। देखिए जब हमसे कह रहा है कि थोड़ी सी जगह में ज़्यादा फाइल को स्टोर करने के लिए, तो देखिए जब सिंपल सी बात है, आपको भी पता है कि आपने बैग देखा होगा, बैग जो होते हैं उनमें क्या होते हैं, हम लोग कोई भी सामान रखते हैं तो थोड़ी सी भी जगह होती है उसको बैग को थोड़ा सा इधर से उधर दबाया है और उसमें एक कुछ सामान और रख दिया, मतलब वो रुमाल रखना तो थोड़ा और इधर उधर दबाया, रुमाल भी रख गया, मोजे रखने वो भी, फिर चैन बंद कर देते हैं। तो वो कौन सी फाइल होती है, इस तरीके की फ़ाइल को हम लोग जिप फाइल बोलते हैं। तो बस याद रखिएगा इस तरीके की। चलिए इसका और भी देखते हैं कि इसमें ऑप्शन आखिर क्या क्या दे रखे हैं। ऑप्शन के ऊपर भी बहुत सी चीज़ें हमारी डिपेंड करती हैं। फिर फाइल कॉपिंग है, तो फाइल से तो कॉपी, इसमें तो ऑप्शन से कुछ भी नहीं क्लियर हो रहा। चलो फिर से सॉरी देखते हैं कि इसके कौन-कौन से ऑप्शन दे रखे हैं। स्टोरेज की थोड़ी सी जगह में बहुत सी फाइलों को स्टोर करने के लिए निम्न में किसका उपयोग किया जाता है। फिर अगर इसके ऑप्शन से देखा जाएगा तो ये फाइल एडजस्टमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसी में थोड़ी सी जगह में ज़्यादा फाइल को रखा जा सकता है। चलिए फिर बात करते हैं, यहाँ पे लिखा है कि थ्री नाइनटीन वन में क्या लिखा है कि असेंबली लैंग्वेज क्या है। देखो असेंबली लैंग्वेज जो होती है ये हमारी लो लेवल लैंग्वेज होती है, एक हाई लेवल लैंग्वेज होती है, एक लो लेवल लैंग्वेज होती है। तो असेंबली लैंग्वेज जो है ये हमारी लो लेवल लैंग्वेज होती है, ठीक है। देखिए इसमें किस ऑप्शन में दे रखा है, ये देखिए ये तीसरे ऑप्शन में दे रखा है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, लो लेवल लैंग्वेज। चलिए फिर लिखा है निम्न में कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है। देखो सिस्टम यूनिट की बात की जा रही है तो सिस्टम यूनिट की बात, अगर सिस्टम यूनिट की बात की जाएगी तो देखो सीपीयू, उसका पहला हम लोग सबसे पहले सीपीयू की तरफ ही जाएंगे कि सिस्टम यूनिट का भाग कौन सा है, तो सीपीयू, ये उसकी तरफ चले जाएंगे तो ये इसका सीपीयू सही हो जाएगा। फिर तीन सौ तिरानवे, इंस्ट्रक्शनों के उस समूह को क्या कहते हैं जो कंप्यूटर को बताता है कि क्या किया जाना चाहिए। देखो जब इंफॉर्मेशंस का एक समूह, मैंने बताया था कि जो इंफॉर्मेशंस का समूह होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको प्रोग्राम कहते हैं। और जो इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इंस्ट्रक्शन भी सेम वही चीज़ होती है कि इंस्ट्रक्शंस के उस समूह को क्या कहते हैं कि कंप्यूटर को बताता है कि उसे क्या करना है, वो प्रोग्राम होता है। क्योंकि हम लोग इंस्ट्रक्शन देंगे तो प्रोग्राम रीड करता है, फिर रीड करने के बाद उसको इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके वो वर्क करता है, फिर हमको वो आउटपुट मिल जाता है। तो इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, प्रोग्राम।
अच्छा, इसका क्वेश्चन इधर दे रखा है। निम्न में कौन एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है? देखो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का मतलब होता है कि इसमें से कौन सी प्रोग्राम लिखने वाली लैंग्वेज नहीं है। देखो पर्ल से हमारे प्रोग्राम, ये हाई लेवल लैंग्वेज है, जावा भी हमारी हाई लेवल लैंग्वेज प्रोग्राम लिखने के लिए, फॉक्स प्रो जो होती है ये भी हमारे हाई लेवल लैंग्वेज है प्रोग्राम लिखने के लिए। ऑर्कल, देखिए ऑर्कल जो है ये हमारी जो है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं होती है। ये ऑर्कल किसके लिए यूज की जाती है, एक सेकेंड मैं अभी बता रहा आपको, अगर याद आ गया तो। ऑर्कल ये भी शायद बिजनेस रिलेटेड या कुछ इसी तरीके से कुछ होता है, मुझे एकदम से याद नहीं आ रहा है, अंदर तो है बट याद नहीं आ पा रहा है कि अभी क्या है। चलिए इसका सही आंसर जो है क्या हो जाएगा कि ऑर्कल जो होती है ये हमारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं होती, बस इतना तो आप याद रखिए। चलिए तीन सौ पचानवे, तीन सौ पचानवे क्या ईथरनेट संबंधित है। ईथरनेट हमारा किससे संबंधित होता है? ये होता है लोकल एरिया नेटवर्क से। ईथरनेट हमारा लोकल एरिया नेटवर्क से संबंधित होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोकल एरिया यानी कि लैन। तीन सौ छियानवे लिखा है निम्न में कौन सा इंटरनेट एक्सप्लोरर नहीं है। ठीक है, अब इंटरनेट एक्सप्लोरर की बात आएगी तो देखिए इंटरनेट एक्सप्लोरर का मतलब कि वेब ब्राउजर नहीं है। ठीक है, ये याद रखिएगा, उसका कहने का मतलब ये है कि इनमें से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है। फायरफॉक्स वेब ब्राउजर है, सफारी वेब ब्राउजर है, क्रोम हमारा वेब ब्राउजर, तो ये तीनों क्या हो जाएंगे, वेब ब्राउजर हो जाएंगे। गूगल प्लस, गूगल प्लस एक तरीके की हमारी सोशल साइट है, ठीक है, तो ये हमारा वेब ब्राउजर नहीं है, तो यही सबसे अलग हो जाएगा। तीन सौ सत्तानवे वेबसाइट नाम में से नाम में एस टी पी पी क्या होता है, एस डबल टी पी क्या होता है। ये देखिए पी, जब मैंने बताया था कि जब भी कभी लास्ट में पी आए तो इसमें 99% क्या होता है, प्रोटोकॉल होता है। ठीक है, ये प्रोटोकॉल होता है। अब मैंने आपको अभी कितने बार मैं इसकी फुल फॉर्म बता चुका हूँ, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो ये क्या होता है, एक तरीके का प्रोटोकॉल होता है, इसमें पी आया तो देखिए इसका सही ऑप्शन तीन हो जाएगा। फिर क्वेश्चन नंबर तीन सौ अट्ठानवे, निम्न में कौन सोशल मीडिया वेबसाइट है। चलिए देखते हैं सोशल मीडिया वेबसाइट कौन कौन से सोशल मीडिया वेबसाइट नहीं है पूछा जा रहा है। चलो ऑर्कुट, फेसबुक से पहले हम लोग खूब ऑर्कुट को भी यूज किया गया है, तो ऑर्कुट हमारी सोशल मीडिया साइट हो गई। Facebook social media, Google plus social media, Gmail हमारी जो है मेलिंग सर्विस है, ना कि social site, social service, social sites नहीं कह सकते इसको, तो जीमेल सबसे अलग हो जाएगा। फिर निम्न में किसका संबंध कंप्यूटर के प्रोसेसर से नहीं है।
देखिए यहाँ पे बात कर रहा है कि संबंध कंप्यूटर के प्रोसेसर से नहीं है। कंप्यूटर का प्रोसेसर नहीं होगा तो फिर किसका बचा, या तो वो एप्पल का हो जाना चाहिए या मोबाइल का हो जाना चाहिए, बात ख़त्म, तभी वो कंप्यूटर का नहीं होगा। ठीक, तो देखो सेलेरॉन ये हमारा कंप्यूटर का डुअल कोर, ये भी कंप्यूटर का प्रोसेसर आई सेवन। खैर अब तो ये डुअल कोर और आई सेवन तो हम लोग उससे बहुत आगे निकल चुके हैं और ये तो बहुत पुराना है। फिर एंड्रॉयड, एंड्रॉयड हमारा किस तरीके का प्रोसेसर होता है, किस चीज़ में यूज किया जाता है, ये आप लोग मुझे कम कमेंट में बताइएगा कि एंड्रॉयड जो है प्रोसेसर कहाँ यूज किया जाता है। स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की संख्या स्क्रीन के नाम से जाने जाते हैं। स्क्रीन पर प्रदर्शित पिक्सल की जो संख्या होती है वो किस नाम से जाने जाते हैं। देखो ये पिक्सल क्या होते हैं, ये ऐसे ऐसे करके छोटे छोटे से ऐसे करके आपस में जुड़े हुए एक ऐसे स्क्वायर्स का एक समूह होता है। ये जो क्या करते हैं, ये हमारे पिक्सल्स जो होते हैं ये हमारे रेजुलेशन बताते हैं। क्या बताते हैं, ये हमारा रेजुलेशन बताते हैं कि ये कितना है। तो ये जो पिक्सल्स होते हैं ये हमारे इस तरीके से स्क्वायर से मिल मिल के छोटे छोटे से एक जो है पिक्सल बनता है। और यही पिक्सल्स जो हैं हमारा क्या कर देते हैं, ये जो पिक्सल्स जो संख्या होती है इन्हीं से हमें पता चलता है ये कितने रेजुलेशन का है। जैसे आप कोई फ़ोटो जैसे इस तरीके से हो आपकी, ठीक है, आपने देखा होगा जब आप फॉर्म भरते हैं तो उसमें आपको आता है कि आपको कई कई बार हमको पिक्सल्स दे दिए जाते हैं कि आपको एक सौ साठ से एक सौ बीस का पिक्सल होना चाहिए। तो ये इसके पिक्सल होते हैं और ये पिक्सल क्या होते हैं, ये इसका रेजुलेशन दिखाते हैं। तो याद रखिएगा जब भी कभी पिक्सल्स की जो संख्या पूछी जाती है कि उसको किस और नाम से जानते हैं तो वो हमारे रेजुलेशन होता है। ठीक है, चलिए देखिए इसका ए ऑप्शन सही है। चलिए हम लोगों ने आज जो है चार सौ कम क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं, अब हमारे छः सौ और बचे हैं। और ऐसे ही आपको देखिए इसमें क्या है, धीरे धीरे हम लोग चैप्टर वाइज चल रहे हैं। अब आज जो हम लोगों ने क्वेश्चंस किए इसमें हमारे जो है ऑपरेटिंग सिस्टम और ये थोड़ा सा इंटरनेट से रिलेटेड क्वेश्चंस थे। आप ये याद रखिएगा कि जो हम लोग क्वेश्चंस करना है वन थाउजेंड क्वेश्चन, ये हम लोगों के बिल्कुल ट्रिपल सी लेवल के ही क्वेश्चंस हैं, जो चैप्टर हैं हमारे उसके अपने सिलेबस में UPPCL में। तो UPPCL में जो सिलेबस है उसी सिलेबस के आधार पे हम लोग चल रहे हैं और इसी से आप लोगों को क्वेश्चंस मिलेंगे। आप लोग जो है बस साथ बने रहिए। अभी जो हम लोग इसके बाद में प्रैक्टिस सेट करेंगे तो वहाँ पे हम लोग और भी ऐसे बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन करेंगे। तो हम लोग अगर एक वन थाउजेंड क्वेश्चन ये कर चुके हैं, अगर आगे के वन थाउजेंड करते हैं तो टू थाउजेंड क्वेश्चन ये हो गए। और सेट पेपर अभी तक हम लोग जो है काफ़ी कर चुके हैं, तो लगभग लगभग हज़ार क्वेश्चन, वन थाउजेंड क्वेश्चन उधर भी कंप्लीट कर चुके हैं। तो अभी तक हम लोग लगभग ऐसा करके तीन हज़ार क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। और तीन हज़ार क्वेश्चन में आप तीस क्वेश्चन सही कर सकते हैं, ऐसा मुझे बिल्कुल यकीन है। और आप लोग बिल्कुल उसको सही करके भी आएंगे। तो आप लोग ऐसे ही साथ बने रहिए। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लग रहा है तो आप लोग दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिए वीडियो को लाइक भी कीजिए और कमेंट भी कीजिए। जो भी मैं क्वेश्चंस आपसे इसमें पूछता हूँ वो आप लोग मुझे कमेंट में जो है बताइए ज़रूर कि इसका आंसर क्या आएगा, ठीक है। उससे देखिए आपका कुछ जाएगा नहीं, लेकिन मुझे ये उससे पता चल जाता है कि चलो अच्छा मैं पढ़ा रहा हूँ तो हाँ इन लोगों को ये चीज़ पता है, पहले से पता है या मेरे पढ़ाने से पता चली। देखिए इससे फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो आपको कैसे पता, आपको मेरे ज़रिए से पता चली या पहले से पता थी। बस आप लोगों का मेरा काम है कि सिखाना, बस मैं यही चाहता हूँ कि आप, मैं आपको जो पढ़ा रहा हूँ आप लोग सीखिए और जल्दी से जल्दी इस एग्ज़ाम को निकालिए, ठीक है। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर भी कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए। अभी तो आप लोगों का ये UPPCL के साथ साथ अभी तो हम लोग इलाहाबाद हाई कोर्ट का भी एग्ज़ाम जो है लगने वाला है, वो भी दिसंबर के लास्ट में हो जाएगा। तो आप लोग साथ बने रहिए, उसमें भी आपको बिल्कुल बहुत अच्छे तरीके से तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। <clears throat> चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।